हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका एजुकेटर Kamlaksh jha. 27 और 28 December 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। गाइस, अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना और तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करना। और यहाँ पर जो मैं आपको रेगुलरली Current Affairs के लेक्चर्स प्रोवाइड कराता हूँ उनको आपको ईमानदारी से रेगुलरली फॉलो करना है और लेक्चर्स के दौरान जो भी इंस्ट्रक्शंस मैं आपको देता हूं उसको आपको फॉलो करना है रेगुलरली। अगर आप ऐसा करेंगे तो 100% गारंटी आपका सिलेक्शन होगा। और इस बात की मैं जो गारंटी देता हूं ऐसा ही नहीं देता हूं, इसके बाकायदा प्रूफ्स भी देता हूं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर प्रूफ चेक कर सकते हैं। UPSC 2020 एग्जाम से एक से डेढ़ साल पहले जो भी टॉपिक्स मैंने कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आप चेक कर सकते हैं प्रूफ में। और अगर आप स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हैं तो भी मैं आपको बता दूं कि यूपीपीसीएस 2020 एग्जाम से एक से डेढ़ साल पहले जितने भी टॉपिक्स मैंने कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं। आप बाकायदा चेक कीजिए और रेगुलरली Current Affairs में बने रहिए। यहाँ पर सभी सोर्सेज से news मैं कवर करवाता हूं आपकी, यानी कि अगर आप रेगुलरली लेक्चर को फॉलो करेंगे तो आपको कहीं से भी Current Affairs पढ़ने की आवश्यकता नहीं, Current Affairs के बारे में चिंता करने की आवश्यकता नहीं। फुल फ्लेज Prepration आपकी यहाँ पर होती है प्रीलिम्स और मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से। और आज के जो टॉपिक्स अपन कवर करेंगे, ये पेपर 1 का है, ये पेपर 2 का है और पेपर 3 के ये टॉपिक्स हैं जिसको अपन डिस्कस करने वाले हैं। एंड अगर आपको PDF पैकेज चाहिए तो उसकी फैसिलिटी भी अवेलेबल है। इसकी फीस मात्र 100 रुपीज पर मंथ की है, पूरे महीने की फीस सिर्फ 100 रुपीज है, जिसमें आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, हैंडआउट नोट्स आपको मिलते हैं, वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है आपके रिवीजन के लिए पीडीएफ का, आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है। और इतना सब कुछ इसकी फीस मात्र 100 रुपीज पर मंथ में। एक अभी ऑफर चल रहा है, अगर आप जनवरी 2021 से लेकर December 2021 की एक साथ अगर आप फीस देते हैं तो आपको इसमें फ्री मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें मिनिमम 150 क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपके प्रैक्टिस करने के लिए प्रोवाइड किए जाते हैं आपको। और एक और ऑफर है कि 31 December 2020 से पहले आप जितने भी महीने का एडवांस पेमेंट करते हैं उन सभी में आपको फ्री एमसीक्यू प्रैक्टिस करने की पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी। यानी कि फ्री एमसीक्यू आपको मिलेंगे, पीडीएफ एमसीक्यू पीडीएफ, जिसमें civil services एग्जामिनेशन के पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं Current Affairs के। और इसके अलावा अगर आपको Live Quiz अटेंड नहीं करना है और आपको अगर जो है वो ये ऑफर वगैरह नहीं चाहिए तो भी आप 50 रुपीज एक्स्ट्रा देकर ये मंथली एमसीक्यू ले सकते हैं। या फिर अगर आपको ये paid package नहीं चाहिए, मैगजीन वगैरह नहीं चाहिए, लेक्चर की पीडीएफ नहीं चाहिए, सिर्फ आपको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चन चाहिए, तो उसकी भी फीस जो है वो सिर्फ 50 रुपए है। इसको आप देकर जो है वो एमसीक्यू ले सकते हैं। और पास्ट मंथ, मंथ के भी Current Affairs के लेक्चर्स आप ले सकते हैं, राइट, तो उसकी फैसिलिटी भी अवेलेबल है। और इसके अलावा Live Quiz अगर आपको अटेंड करना है तो जनवरी 2021 से ये Live Quiz आपका शुरू हो रहा है, जहां पर Tuesday, Thursday और संडे हफ्ते में 3 दिन आपका क्विज कंडक्ट किया जाएगा। मिनिमम 200 क्वेश्चंस आपके प्रोवाइड किए जाएंगे पूरे महीने में।
और इस, इसके लिए आप प्रीमियम मेंबरशिप ले सकते हैं। ज्वाइन का बटन आप क्लिक कीजिएगा, नीचे आपको मिल जाएगा। 59 रुपीज पर मंथ मात्र इसकी फीस है, जिसमें आपको 3 दिन हफ्ते में Live Quiz आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। इसमें आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी Live Quiz की, ठीक है। तो ये सब चीजें, और अगर कुछ आपको जानकारी चाहिए इन paid package से रिलेटेड, कुछ आपको मुझसे Current Affairs के बारे में पूछना है, आप मुझे फेसबुक पर सिंपली मैसेज करके पूछ सकते हैं। मेरे नाम को सर्च कीजिएगा, ऐड कीजिएगा और मुझे मैसेज कर लीजिएगा। और यदि आप फेसबुक पर नहीं हैं तो ये मेरा नंबर है nine seven one three two eight two eight three eight. ध्यान रहे, इस नंबर पर कॉल्स मत कीजिएगा, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे। आप एसएमएस के थ्रू या टेलीग्राम पर मुझे मैसेज करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। विद इन 24 आवर्स मेरा रिप्लाई आपके पास आ जाएगा। और यदि आप टेलीग्राम पर हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर चेक कीजिए, टेलीग्राम के चैनल की आपको लिंक मिल जाएगी और डिस्कशन ग्रुप के च-, की लिंक मिल जाएगी, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो अब आपका समय ना वेस्ट करते हुए फटाक से लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। गाइस, बात करेंगे Visva-Bharati के बारे में। आपसे डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Visva-Bharati क्या है और इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई है। तो देखिए, याद रखिएगा, Visva-Bharati एक पब्लिक रिसर्च सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और एक इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का भी दर्जा इसको मिला हुआ है। ये शांति निकेतन वेस्ट बंगाल में हम लोग को देखने को मिलती है। अ, इसका, इसकी स्थापना, इसका फाउंडेशन किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। उन्होंने इसको Visva-Bharati बोला था। Visva-Bharati का मतलब क्या है? इसका मतलब है communication of the world with India, India से पूरे दुनिया भर का कम्युनिकेशन, Visva-Bharati. और Visva-Bharati एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस के तौर पर डिक्लेयर की गई थी 1951 में, अ, एक अधिनियम के थ्रू, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली थी। और अभी ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि इसका सैनिटरी सेलिब्रेशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। अब जो अगला साल जो होगा 2021 का, ये इसका 100 ईयर हम लोग को साल देखने को मिलेगा। इसको 100 ईयर अगले साल कंप्लीट हो जाएंगे। इसकी स्थापना हुई थी 23 December 1921 को, 99 ईयर्स इसके कंप्लीट हो गए। अब जो साल शुरू हुआ है ये इसका सैनिटरी ईयर हम लोग को देखने को मिल रहा है Visva-Bharati का। तो एक यूनिवर्सिटी है, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने इसको सेटअप किया था, एस्टैब्लिश किया था, ठीक है। तो ये बस बेसिक फैक्ट आप याद रखिएगा, इससे बाहर और कुछ इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा आपसे। गाइस, मैथमेटिक्स की बात हो और श्रीनिवास रामानुजन की बात अपन ना करें ऐसा हो ही नहीं सकता। और अभी National Mathematics Day हम लोग को देखने को मिला था 22 December को। याद रखिएगा, National Mathematics Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? 22 December को। क्यों ऑब्जर्व किया जाता है? क्योंकि इस दिन हम लोग को बर्थ एनिवर्सरी देखने को मिलती है फेमस मैथमेटिशियन श्रीनिवास रामानुजन जी की। इन्होंने मैथमेटिकल की फील्ड में, यानी कि मैथमेटिक्स की फील्ड में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन दिया था। मैथमेटिकल एनालिसिस में, नंबर थ्योरी में, इनफाइनाइट सीरीज में और भी काफी सारी चीजों में, अ, इन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया था। इनके बारे में कुछ बात करें तो 1911 में इनका पहला पेपर पब्लिश हुआ था journal of the Indian mathematical society में।
रामानुजन जी 1914 में इंग्लैंड गए थे और उन्होंने हार्डी के साथ कोलैबोरेशन किया था। हार्डी ने उनको काफी सारी चीजें बताई थी। हार्डी की बात करें तो हार्डी भी एक काफी फेमस मैथमेटिशियन थे, जी एच हार्डी, और ये यूके के हम लोग को देखने को मिलते हैं यूके के अंदर, और इंग्लैंड में इनकी मुलाकात हुई थी श्रीनिवास रामानुजन जी से। इन्होंने श्रीनिवास रामानुजन जी से जब ये मिले थे तो वो उन्होंने ये चीज पाई कि काफी फेमस और नामी जो मैथमेटिशियन थे उस जमाने में, उनको जो जो चीजें नहीं आती थी उससे कई ज्यादा चीजें मैथमेटिक्स की फील्ड में रामानुजन जी को आती थी। तो उससे ये काफी ज्यादा इंप्रेस हुए थे और फिर उन दोनों ने मिलकर काफी सारे प्रोजेक्ट्स पर काम किया था। और इन्होंने काम किया था Riemann series, elliptical integrals, hypergeometric series, functional equations, zeta functions के जो हम लोग को देखने को मिलते हैं। इसके अलावा इनकी खुद की डाइवर्जेंट सीरीज की थ्योरी, तो इस पर इन्होंने काम किया था। और एक नंबर है 1729, तो कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि नंबर 1729 किससे एसोसिएटेड है, तो जी एच हार्डी और श्रीनिवास रामानुजन नंबर ये कहलाता है, राइट। और इसके अलावा 22 December को तमिलनाडु के अंदर स्टेट आईटी डे भी मनाया जाता है, क्योंकि इन्होंने मैथमेटिक्स की फील्ड में जो कंट्रीब्यूशन दिया था उसको याद करते हुए तमिलनाडु के अंदर स्टेट आईटी डे हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये वाली चीज भी थोड़ा सा ध्यान में रखना, ये भी आ सकता है। इसके अलावा एक बायोपिक भी इनके ऊपर बनी हुई है, काफी फेमस बायोपिक है, आप जानते ही हैं, the man who knew infinity 2015 में आई थी देव पटेल जी की। तो उनकी ये बायोपिक इन्होंने तैयार की थी, बनाई थी ये, और ये श्रीनिवास रामानुजन की जो लाइफ है उसके ऊपर बेस्ड थी। गाइस, Moolamylliang करके एक गांव हम लोग को देखने को मिलता है मेघालय के अंदर। यहां पर अब पूरी तरह से rat-hole mining बैन हो चुकी है। यहां पर कोई भी rat-hole mining नहीं होती है किसी प्रकार की। एक टाइम था जब बताया जाता है कि यहां पर 360 गांव के अंदर 60,000 से ज्यादा rat-hole माइंस हम लोग को देखने को मिलती थी। तो आपसे क्वेश्चन rat-hole माइन से रिलेटेड पूछा जा सकता है कि rat-hole माइन क्या होता है। तो देखो इसमें क्या होता है कि इस प्रकार से आप जो गड्ढा देख रहे हैं ना, ऐसा गड्ढा कर दिया जाता है और फिर इसके अंदर ह्यूमंस जाते हैं और ह्यूमंस के हाथ में एक छोटा सा औजार होता है जिसकी मदद से वो कोयले को खोद खोद कर जो है वो बाहर निकालते हैं, और ये काफी ज्यादा रिस्की होता है, राइट। और इस चीज को, इस प्रकार के हजार्डस और रिस्की rat-hole mining को टोटली बैन कर दिया गया था जब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने 2014 के अंदर, अप्रैल 2014 में इसको बैन करने का नोटिस जो है वो जारी कर दिया था। और तब से लेकर अभी तक यहां पर अब टोटली पूरी, पूरी तरह से जो है वो rat-hole mining बंद हो गई है, राइट। यहाँ पर rat-hole mining नहीं होती थी। और इवन ये भी कहा गया था कि rat-hole mining के थ्रू जितना भी कोयला बाहर निकाला गया है उस कोयले को आप ट्रांसपोर्ट कर दो, और उसका एक निर्धारित समय जो है वो दिया हुआ था। तो उसके बाद से आज की डेट में Moolamylliang करके एक विलेज जो है वहां पर कोई rat-hole mining नहीं होती। बट इस टॉपिक के अंदर rat-hole mining आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट था कि rat-hole mining आपको जानना था, और बाकी एक आइडिया होना चाहिए कि ये फलाना विलेज हम लोग को मेघालय के जयंता हिल डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता था।
जहां पर एनजीटी के द्वारा बैन कर दिया गया था अप्रैल 2014 में rat-hole mining को, और तब से लेकर अभी तक कोई भी rat-hole mining अब यहां पर नहीं हो रही है। पहले 60,000 कोल माइंस इस प्रकार की थी जिसमें लोगों को घुसाया जाता था, लोग अंदर जाते थे और वहां पर एक छोटा सा औजार होता था उनके हाथ में, इसको पिक एक्स के नाम से जाना जाता है, राइट। तो वो औजार हुआ करता था और उसकी मदद से ये बाहर निकालते थे खोद खोद के कोयले को, राइट। तो ये चीज, और 4 से 5 फीट का डायमीटर इसका हुआ करता था, ज्यादा बड़ा भी नहीं था और ये काफी रिस्की और डेंजरस था ये, राइट। तो ये एक बेसिक सी जानकारी है जो कि news में थी, जिसके बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए। गाइस बात करेंगे गुड गवर्नेंस डे के बारे में, सुशासन दिवस के बारे में। कब मनाया जाता है? डायरेक्ट क्वेश्चन अगर आए तो याद रखिएगा 25 December को मनाया जाता है। इस दिन बर्थ एनिवर्सरी थी हमारे honourable former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji की। इस दिन का मकसद ये होता है कि हमारी कंट्री के जो सिटीजन्स हैं और स्टूडेंट्स हैं, जिनको फ्यूचर ऑफ कंट्री कहा जाता है, तो इनको सिखाया जाता है कि गवर्नमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, क्या ड्यूटीज हैं, तो इन सब चीजों के बारे में उनको बताया जाता है, अवेयरनेस क्रिएट की जाती है इस दिन। तो ये बेसिक चीज है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि गुड गवर्नेंस डे कब ऑब्जर्व किया जाता है, 25 December याद रखिएगा। किससे रिलेटेड है? अटल बिहारी वाजपेयी जी की बर्थ एनिवर्सरी। सो गाइस काफी समय के बाद अब फाइनली ब्रेग्जिट डील अब हम लोग को देखने को मिल रही है। ब्रेग्जिट के बारे में पहले भी मैं आप लोग को कई बार पढ़ा चुका हूं। ब्रेग्जिट का मतलब यूरोपियन यूनियन से जो ब्रिटेन ने एग्जिट किया था उसको ब्रेग्जिट कहा जाता है। इसमें बीआर यानी कि ब्रिटिश या फिर ब्रिटेन के लिए यूज किया जाता है और एग्जिट यानी कि ये हट गई है यूरोपियन यूनियन से। अब ये यूरोपियन यूनियन की मेंबर नहीं है ब्रिटेन या यूनाइटेड किंगडम, राइट। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर अभी लिखकर बताएंगे कि यूरोपियन यूनियन के एट प्रेजेंट टोटल कितने मेंबर्स हैं ब्रिटेन से, ब्रिटेन के हटने के बाद, राइट। तो इस पर अब अपन थोड़ी चर्चा करते हैं। यूनाइटेड किंगडम और यूरोपियन यूनियन के बीच में फाइनली डील हो गई है और अब किस प्रकार के उनके रिलेशनशिप, फ्यूचर रिलेशनशिप होने वाले हैं वो इस डील में हम लोग को पता लगेगा। और यूनाइटेड किंगडम ने यूरोपियन यूनियन को 31 जनवरी को छोड़ दिया था। तब से दोनों के बीच में, यूनाइटेड किंगडम और यूरोपियन यूनियन के बीच में बातचीत चल रही थी डील के बारे में कि किस प्रकार की डील होगी, किस प्रकार के रिलेशनशिप दोनों कंट्रीज, दोनों यूरोपियन यूनियन और ब्रिटेन के बीच में होंगे। तो नए रूल्स के अंदर हम लोग को क्या चीज देखने को मिल रही है, तो इस पर अब अपन बात करते हैं। तो नए रूल्स के अंदर कि किस प्रकार से यूनाइटेड किंगडम और यूरोपियन यूनियन के बीच में वर्क, ट्रेड या फिर जो सिटीजन्स के मूवमेंट होते हैं किस प्रकार के होंगे। और अब बताया जा रहा है कि दोनों यानी कि यूरोपियन यूनियन से अगर सामान ब्रिटेन में एंटर होता है, यूके में एंटर होता है या यूके से सामान यूरोपियन यूनियन में जाता है यानी कि यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज में जाता है, तो उस समय कोई भी टैरिफ नहीं लगेगा। तो ये काफी अच्छी चीज हुई। काफी सारी कंपनीज काफी ज्यादा परेशान थी कि उनके जो डेली बेसिस पर जो ट्रेड होते थे दूसरी कंट्री के साथ, तो उनको डर था कि अब से उनके ऊपर जो है वो चार्जेस लगेंगे, उनके मतलब यानी कि ट्रेड पर चार्जेस लगेंगे, कस्टम ड्यूटीज वगैरह लगेंगी, तो उनको वो डर था। वो डर खत्म हो गया। अब कोई भी ड्यूटीज चार्जेस जो है वो नहीं लगेंगे, कस्टम वगैरह नहीं लगेगा अगर सामान यूरोपियन यूनियन से यूके में एंटर होता है या यूके से यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज के पास जाता है।
राइट। इसके अलावा इस पर कोई भी लिमिट नहीं है, कितने भी टाइम जो है वो ट्रेड हो सकता है, कितने भी नंबर्स में ट्रेड हो सकता है, ऐसी कोई लिमिट वगैरह सेट नहीं करी हुई है, राइट। इसके अलावा टैरिफ टोटली फ्री है, कोटा फ्री एक्सेस हम लोग को देखने को मिल रहा है और ये दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट के तौर पर हम लोग को नजर आ रहा है। ब्रिटेन और यूरोपियन यूनियन के बीच में जो ट्रेड होगा वो सबसे बड़ा मार्केट हम लोग को देखने को मिलेगा ट्रेड वाइज, राइट। आगे की बात करें, यहां पर जो ट्रेड पार्टनर्स हैं उनको एग्री करना पड़ेगा यूरोपियन यूनियन के टर्म्स एंड कंडीशन को और ब्रिटेन के पर्सनल टर्म्स एंड कंडीशन को। तो ब्रिटेन के जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उनको भी ट्रेडर्स को फॉलो करना पड़ेगा और यूरोपियन यूनियन के टर्म्स एंड कंडीशन को भी फॉलो करना पड़ेगा। तो जो भी ट्रेडर होंगे उनको ये दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए काम करना पड़ेगा। दोनों के जो स्टैंडर्ड्स हैं यूरोपियन यूनियन और ब्रिटेन के, दोनों को ही उनको फॉलो करना पड़ेगा। ये चीज है एक। इसके अलावा अब से कोई भी automatic recognition doctor, nurses, architect, dentist, pharmacist और इंजीनियर्स का नहीं होने वाला है, राइट। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ जैसे कि जो डॉक्टर्स हैं, जैसे कि प्रोफेशनली जो कोई डॉक्टर है ब्रिटेन के अंदर या यूके के अंदर, ठीक है, अब वो दूसरी कंट्रीज में भी पहले डॉक्टर्स का उनको दर्जा मिला हुआ था कि वो वहां पर भी जाकर सर्व कर सकते थे सिटीजन को, अपना क्लिनिक जो है वो कहीं पर भी खोल सकते थे। वो इस प्रकार की पहले हम लोग को देखने को मिलता था कि पहले जब यूके यूरोपियन यूनियन का हिस्सा था तब अगर ब्रिटेन का कोई डॉक्टर है तो वो अपना क्लिनिक कहीं पर भी खोलकर काम कर सकते थे, राइट। उनको रिकॉग्नाइजेशन पूरी यूरोपियन यूनियन में मिलती थी, बट अब ऐसा नहीं है। अब यूरोपियन यूनियन की जो मेंबर कंट्री है उनके टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग काम होगा। अब यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज का कोई भी डॉक्टर ब्रिटेन के अंदर डॉक्टर नहीं कहलाएगा या कोई भी प्रोफेशनल ब्रिटेन के अंदर वो प्रोफेशनल को उनको दर्जा नहीं मिलेगा। वो दर्जा अगर चाहिए तो वो रूल्स रेगुलेशन को फॉलो अप करना पड़ेगा उस कंट्री के, राइट। तो ये वाली चीज है। जैसे कि हमारे यहाँ पर हमारी कंट्री के अंदर कोई फॉरेनर जो है, अगर फॉरेनर कोई डॉक्टर है, वो यहां पर आकर सेपरेटली जो है वो काम नहीं कर सकते, उनको यहां पर आकर रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, राइट। उनको रिकॉग्नाइजेशन की आवश्यकता होगी तभी जाकर फिर वो काम कर सकेंगे। बट अभी आप बोलोगे कि सर जो हॉस्पिटल्स में फॉरेन से डॉक्टर्स बुलवाए जाते हैं, तो वही तो मैंने आपको बोला कि वो डॉक्टर्स किसके अंडर काम करेंगे, उस हॉस्पिटल के अंडर काम करेंगे। वो फॉरेनर डॉक्टर को बुलवाया जाता है, कौन बुलवा रहा है, हॉस्पिटल बुलवा रहा है। तो उस डॉक्टर की कोई पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन ले रहा है, वो हॉस्पिटल ले रहा है, राइट। बट अलग से वो फॉरेनर यहां पर कुछ नहीं कर सकते हैं, अगर उनको कुछ करना है तो यहां पर रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाना पड़ेगा। तो वैसे ही सेम केस हम लोग को यहां पर ब्रिटेन और यूरोपियन यूनियन के बीच में देखने को मिलेगा। प्रोफेशनल के केस में उनको मेंबर स्टेट की रिकॉग्नाइजेशन की आवश्यकता होगी, राइट। और फ्रीडम ऑफ मूवमेंट की बात करें, पहले क्या होता था, कोई भी व्यक्ति उसको कहीं पर भी कुछ काम करना होता था या पढ़ाई करनी होती थी, वो आपस में यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज के बीच में मूव कर सकते थे बिना किसी वीजा के, आराम से जा सकते। जैसे हमारी कंट्री के अंदर हम देखते हैं ना, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में कोई भी व्यक्ति जा सकते हैं बिना किसी वीजा के, राइट। वैसे ही वहां पर यूरोपियन यूनियन में पूरा था कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री में अगर कोई व्यक्ति जा रहा है, जैसे कि अगर हम लोग को देखने को मिल रहा है कि कोई व्यक्ति जर्मनी से यूके जा रहा है या कोई व्यक्ति यूके से ऑस्ट्रिया जा रहा है, तो कोई भी वीजा वगैरह की आवश्यकता नहीं पड़ती थी, राइट, वीजा नहीं लेना पड़ता था। बट अब जो है किसी भी व्यक्ति को यूके से कोई दूसरी कंट्री जाना है यूरोपियन यूनियन की, तो उस समय वीजा की आवश्यकता होगी। कोई व्यक्ति आएगा तो उसको भी वीजा लेकर आना पड़ेगा। अब ऐसा कोई जो है वो फ्री फ्रीडम ऑफ मूवमेंट अब नहीं बची है, ठीक है। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है यहाँ पर। और 90 डेज का वीजा की आवश्यकता होगी, वीजा और स्टे की। अब कोई व्यक्ति वहां पर कोई किसी भी दूसरी कंट्री में जाकर यूरोपियन यूनियन की, जो यूके से जा रहा है, यूके नेशनल जो है, तो वो नहीं पढ़ सकते। बाकी जो यूरोपियन यूनियन के अंदर जो कंट्रीज है उनके बीच में ये वाली चीज यूरोपियन यूनियन की देखने को मिल रही है। सिर्फ यूके के साथ टर्म्स एंड कंडीशन चेंज हुआ है, बाकी सब एज इट इज है, राइट। फिशरीज की बात करें तो अब यूके जो है वो कॉमन फिशरी पॉलिसी को फॉलो नहीं करेगा, यूके की अलग फिशरी पॉलिसी देखने को मिलेगी। और इस डील में इतना समय क्यों लग गया? तो देखो, यूरोपियन यूनियन यूके के काफी नियरेस्ट और बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर के तौर पर हमें देखने को मिलता है। यूके सरकार का कहना यह था कि 2019 में जो ब्रिटेन और यूरोपियन यूनियन के बीच में जो डील हुई है वो 668 बिलियन पाउंड्स की देखने को मिली है। तो बहुत बड़ी डील थी ये। अब इतनी बड़ी डील में काफी सारे ट्रेडिंग पार्टनर्स इन्वॉल्व हैं, तो इसीलिए जो यहां पर जो पहले पेज में जो आपने देखा ना, ये जो फ्री टैरिफ वगैरह की जो बात हुई है यहाँ पर, और फ्री मतलब गुड्स जो है वो कितनी भी लिमिट्स तक उस गुड्स के बीच में ट्रेड हो सकता है बिना किसी कस्टम ड्यूटी के, वो इसलिए सामने आया है क्योंकि यूके एक बड़ा बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, राइट। यूके से काफी सारी यूरोपियन यूनियन कंट्रीज के बीच में डील होती है। अब अगर ये चीज हट जाती तो क्या होता, काफी सारे ट्रेडर्स का भारी मात्रा में नुकसान होता, राइट। और यूरोपियन यूनियन भी इस बात को समझता है, यूके ने भी इस बात को समझा और फिर म्यूचुअली इन्होंने डिसाइड करके उसको फ्री टैरिफ कर दिया। बाकी दूसरी चीज में रिस्ट्रिक्शंस है, जैसे कि वो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट अब नहीं बचा है, राइट, ये वाली चीज है। और अगर डील नहीं होती ये वाली, तो वही चीज मैंने आपको बताई कि बिजनेसेस को एक्स्ट्रा टैक्सेस वगैरह पे करने होते, कस्टम ड्यूटीज पे करनी होती, जिसमें अल्टीमेटली उनका लॉस होता, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली। और, और अगर डील नहीं हुई होती तो बॉर्डर चेक्स भी होता, कोई भी सामान जैसे कि एक ट्रक है, एक कंट्री से दूसरी कंट्री आ रहा है, अब यूरोपियन यूनियन के बीच में जो कंट्रीज के बीच में जो ट्रक का मूवमेंट होता है, गुड्स वगैरह का ट्रेड होता है, मूवमेंट होता है, तो उसमें कोई भी टैरिफ चार्ज नहीं लगता, कोई भी चेकिंग वगैरह नहीं होती, ट्रक सीधे निकलता है। बट यहां पर क्या होगा, चेकिंग होना शुरू हो जाएगी और उसमें क्या होगा, सामान वगैरह में डिले होगा पहुंचने में, तो ये वाली चीज है। तो ये सब चीजें हमें देखने को मिली। अब आगे क्या होगा, तो देखो आगे अब डील के लिए तो एग्री हो गई है यूरोपियन यूनियन और ब्रिटेन, बट अब कानून आना बाकी है, अब कानून आएंगे, राइट, सेपरेटली हम लोग को कानून देखने को मिलेंगे। और उसके बाद वो कानून जो होंगे यूनाइटेड किंगडम और यूरोपियन पार्लियामेंट्स अप्रूव करेंगे। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन और ब्रेग्जिट की अगर अपन बात करें तो अब 27 यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज हम लोग को देखने को मिल रही है, पहले 28 हुआ करती थी क्योंकि अब ब्रिटेन ने एग्जिट कर लिया है, राइट। और यूरोपियन यूनियन के सिटीजन्स, जैसे मैंने आपको समझाया कि यूरोपियन यूनियन के अंदर सिटीजन्स आपस में एक कंट्री से दूसरी कंट्री में मूव कर सकते थे, उनको काम करना है तो दूसरी कंट्री में जाकर काम कर सकते थे, पढ़ाई कर सकते थे। बट अब ब्रिटेन हट गया तो अब क्या होगा कि ब्रिटेन के सिटीजन्स अगर दूसरी कंट्री में जाएंगे यूरोपियन यूनियन की, तो उसके लिए उनको वीजा की आवश्यकता होगी, परमिशन की आवश्यकता होगी, तो ये सब चीजें हैं, राइट। और यूनाइटेड किंगडम पहली कंट्री है जिसने यूरोपियन यूनियन से लीव किया है, हटे, हटी है वो, ठीक है। तो ये वाली चीज है। और ये हुआ था जून 2016 में, बट काफी कम मार्जिन से हुआ था। सिर्फ बावन परसेंट लोग ही चाहते थे कि यूरोपियन यूनियन से यूके हट जाए, राइट, बाकी 48% नहीं चाहते थे। एक पब्लिक रेफरेंडम हम लोग को देखने को मिला था, तो उसमें ये चीज सामने आई थी। तो ये बेसिकली आप कह सकते हो क्लोज टू 50 था कि आधे लोग चाह रहे थे कि यूरोपियन यूनियन को छोड़ दे यूके, आधे लोग नहीं चाह रहे थे, बट फिर भी अब फाइनली छोड़ दिया क्योंकि ये 52% वोटिंग आई है, तो मेजोरिटी की वोटिंग थी, तो इस पर्पज को देखते हुए छोड़ दिया, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए, आइडिया होना चाहिए अच्छा इस डील के बारे में, क्योंकि इससे रिलेटेड मेंस में भी क्वेश्चन आए तो आप लिख सको पॉइंट्स, और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको चीजें पता होनी चाहिए स्टेटमेंट वाइज, क्योंकि कंसेप्चुअल चीजें UPSC पूछती है ज्यादातर, तो उसका एक आपको आइडिया होना चाहिए, राइट। बाकी स्टेट civil services में भी आपको ये पब्लिक रेफरेंडम के बारे में थोड़ा सा ध्यान होना चाहिए, फैक्चुअल डेटा वगैरह, राइट। और बाकी, अ, मतलब बाकी state civil services point of view से भी कुछ बेसिक जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि, अ, कौन सी ऐसी पहली कंट्री है जिसने यूरोपियन यूनियन को छोड़ दिया, तो यूके, तो ऐसी चीज आती है स्टेट civil services में। और ये टैरिफ वाली भी चीजें पूछी जा सकती है कि नई डील के अकॉर्डिंग अब क्या टैरिफ लगेगा क्या गुड्स एंड सर्विसेज के मूवमेंट पे या ट्रेड पर, तो नहीं, कोई नहीं लगेगा, ठीक है। गाइस अब एक काफी इंटरेस्टिंग केस के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। एक 5 महीने का बच्चा है, उसका केस है। इस बच्चे ने हाईकोर्ट के पास गुहार लगाई है कि हाईकोर्ट, कर्नाटका हाईकोर्ट, कबन पार्क एक है, कबन पार्क बेंगलुरु में है, तो इस पार्क के अंदर से जो एक पाथवे है, एक रोड हम लोग को देखने को मिलता है जहां से गाड़ियों का मूवमेंट होता है। तो इसने गुहार लगाई है कि पार्क के अंदर से गाड़ियां जो है उसका मूवमेंट ना हो, ट्रैफिक बैन हो जाए, राइट। अब आप बोलोगे सर 5 महीने के बच्चे ने कैसे पिटीशन फाइल कर दी या मतलब क्या चीज है ये, तो उसके बारे में बताऊंगा मैं भी आपको, बट यही केस हम लोग को देखने को मिल रहा है, यहाँ पर कोई गड़बड़ी नहीं है, 5 महीने के बच्चे की ही यहाँ पर बात हो रही है, राइट, जिसका ये सामने केस हम लोग को नजर आ रहा है। इस केस को देखने के बाद कर्नाटका हाई कोर्ट ने एक नोटिस जारी कर दिया है राज्य सरकार को और कहा है कि कबन पार्क जो बेंगलुरु में है वहां से ट्रैफिक मूवमेंट को बैन कर दिया जाए, यानी कि वहां पर कोई भी गाड़ियां वगैरह उस पार्क से होकर नहीं गुजरेंगी, उस पार्क के बीच से नहीं आएंगी। पेटिशनर ने कहा है कि जो पार्क के अंदर से जो गाड़ियां मूव होती हैं उसके कारण से, अ, जो, अ, बच्चे की जान को खतरा है, क्योंकि पॉल्यूशन काफी ज्यादा हम लोग को देखने को मिलता है, गाड़ियों से जो पॉल्यूशन निकलता है ना, अ, गाड़ियों से जो धुआं निकलता है, स्मोक निकलती है, जो हार्मफुल गैसेस वगैरह जो निकलती है, और जो लोग पार्क वगैरह में जाते हैं वो किस चीज के लिए पार्क में जाते हैं कि उनको एक अच्छी हवा मिले, अ, मतलब क्वालिटी, अ, उनको मिले, एयर क्वालिटी उसमें, क्योंकि पार्क वगैरह में अच्छी, आप जब भी जाओगे पार्क में तो आप खुद ब खुद नोटिस भी करोगे कि पार्क के अंदर जो हवा जो होती है वो काफी अच्छी होती है, रिच ऑक्सीजन वाली हवा हम लोग को देखने को मिलती है, पोल्यूशन फ्री हवा होती है वहां पर, राइट। तो जो भी लोग पार्क में विजिट करते हैं वो एक अच्छी, आ, मतलब अपनी लाइफ को इंप्रूव करने के लिए, अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव करने के लिए पार्क वगैरह में विजिट करते हैं, अपनी हेल्थ बनाने के लिए जाते हैं पार्क वगैरह में। बट वहां पर अगर पोल्यूशन वगैरह हो रहा है, गाड़ियां वगैरह वहां से गुजर रही है, तो ऑब्वियस सी बात है कि लोगों की लोगों के जो, के पास जो राइट है कि उनको पॉल्यूशन फ्री एयर को जो एंजॉय करना है उसका हनन हो रहा है, उसका वॉयलेशन हो रहा है, उल्लंघन हो रहा है, राइट। और अल्टीमेटली ये सीधे सीधे उनके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स का उल्लंघन है, क्योंकि ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है, ये भी एक अधिकार है लोगों के पास, राइट्स हम लोग को देखने को मिलता है कि उनको पॉल्यूशन फ्री एयर जो है उसमें रहना है, उसमें जीना है, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव करने के लिए। तो इन सब चीजों का हनन हो रहा था, उल्लंघन हो रहा था। तो इन्हीं सब चीजों को देखते हुए पेटिशनर की इन्हीं सब बातों को सुनते हुए अभी कर्नाटका हाई कोर्ट ने इस चीज को बोल दिया है कि कबन पार्क जो बेंगलुरु में है वहां से कोई भी गाड़ियां वगैरह का मूवमेंट नहीं होगा। इवन पेटिशनर ने मेंशन किया, जो Indian Institute of Science Bengaluru है उसकी कुछ रिपोर्ट्स के बारे में मेंशन किया। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने बोला कि अगर वहां से, यानी कि इस क्षेत्र से, कबन पार्क से अगर गाड़ियों वगैरह का मूवमेंट नहीं होगा तो वहां से कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन होता है, गाड़ियों से जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, पार्टिकुलेट मैटर 2.5 जो निकलता है, उसके एमिशन में रिडक्शन हो जाएगा, तो अल्टीमेटली वहां का वातावरण, वहां की एयर जो है वो काफी अच्छी हो जाएगी, राइट। और इन्होंने भी इवन यानी कि Indian Institute of Science Bengaluru ने भी रिकमेंड किया था कि पार्क के अंदर से कोई भी गाड़ियां वगैरह ना गुजरने दी जाए। तो इन्हीं सब चीजों को देखते हुए अभी ये चीज हो गई है। तो देखो इसके बारे में तो आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए, ठीक है, कि इस प्रकार का केस हम लोग को सामने देखने को मिला कि पांच महीने का एक बच्चा है, उस, उसकी ये पिटीशन सामने आई। अब देखो इस पिटीशन वगैरह जो होती है ना, वो एक पिटीशनर लगाते हैं किसी दूसरे के बिहाफ में, राइट। तो ये बच्चे ने नहीं लगाई है, बच्चे तो ऑब्वियस सी बात है, कॉमन सेंस वाली बात है, बच्चा कहां से लगा सकता है। ये पीआईएल फाइल होती है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। तो जिसने भी पीआईएल फाइल करी वो बच्चे के बिहाफ में पीआईएल फाइल करी, यानी कि अपने केस को और स्ट्रांग बनाने के लिए उसने पांच महीने के बच्चे का नाम मेंशन कर दिया, राइट, कि जिसकी ये, जिसका ये केस है, जिससे कि केस स्ट्रांग हो जाए और वाकई में गंभीरता से इस केस को देखा जाए और इस केस के ऊपर हाईलाइट पड़ जाए मीडिया वगैरह की भी, राइट। तो ये सब एक कुछ स्ट्रेटेजी होती है पीआईएल के समय पर, जो भी पीआईएल फाइल करते हैं वो इस प्रकार से करते हैं। तो पीआईएल यानी कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, कोई भी व्यक्ति पीआईएल फाइल कर सकते हैं, राइट। और पीआईएल नाम से ही समझ में आता है, पब्लिक के इंटरेस्ट का लिटिगेशन है। अब लिटिगेशन का मतलब क्या होता है? लीगल एक्शन। तो पब्लिक के इंटरेस्ट के लिए लीगल एक्शन पर्पस के लिए लीगल एक्शन लेने के लिए जो है वो कोर्ट के पास जाया जाता है। उसमें भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, जैसे कि सभी मामले में पीआईएल दर्ज नहीं होती है, कुछ कुछ मामले होते हैं जिस, जिसमें ही सिर्फ पीआईएल दर्ज होती है, तो उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। बट मेन चीज इंपॉर्टेंट ये जानिएगा, पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, नाम से समझ आ रहा है पब्लिक के इंटरेस्ट का ये लिटिगेशन है, यानी कि लीगल एक्शन, लिटिगेशन का मतलब लीगल एक्शन, कि पब्लिक के इंटरेस्ट के लिए लीगल एक्शन लिया जाना चाहिए। तो ये पीआईएल का मतलब हम लोग को देखने को मिलता है। और पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन किसके अगेंस्ट फाइल किया जाता है? Very important, state government, central government, municipal authorities के अगेंस्ट फाइल किया जा सकता है। याद रखना, कोई भी प्राइवेट पर्सन, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन या प्राइवेट पार्टी के अगेंस्ट पीआईएल फाइल नहीं होता है। और हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग पिटीशन जो है वो आर्टिकल 226 के थ्रू डायरेक्टली हाई कोर्ट के सामने रखी जा सकती है या आर्टिकल 32 के थ्रू ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी जा सकती है पीआईएल की मतलब पिटीशन।
आगे की बात करें तो पीआईएल की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो देखो जस्टिस भगवती और जस्टिस वी आर कृष्णा अय्यर, ये पहले ऐसे जजेस की बेंच थी जिसमें एडमिट किया गया था पीआईएल को, राइट। और पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कब कब फाइल किया जाता है? जब भी, भी किसी धर्म से रिलेटेड अधिकार जो होते हैं या बेसिक फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं उनका अगर हनन होता है, उल्लंघन होता है, तो उस समय पीआईएल दर्ज की जाती है। जब किसी बेसिक ह्यूमन राइट्स जो गरीबों के होते हैं उनका अगर उल्लंघन होता है, वॉयलेशन होता है, तब पीआईएल फाइल की जाती है। या म्युनिसिपल अथॉरिटीज अपनी ड्यूटी सही तरीके से नहीं कर रही है तो उनको हाईलाइट करने के लिए पीआईएल फाइल होती है। और गवर्नमेंट की पॉलिसीज के अगेंस्ट पीआईएल फाइल की जाती है। तो ये कुछ चीजें हैं जिसके मतलब जो एरियाज हैं जब पीआईएल हम लोग को देखने को मिलती है कि फाइल की जा सकती है, ठीक है। तो ये बस बेसिक चीज आपको इस टॉपिक के अंदर पीआईएल के बारे में स्पेशली पता होना चाहिए अच्छे से, क्योंकि इस टॉपिक में पीआईएल फाइल की गई है, उसी के बिहाफ में ये पूरा केस, पूरा मुद्दा सामने आया। तो एक तो टॉपिक है पीआईएल का, और दूसरा टॉपिक अगर एनवायरमेंट से रिलेटेड मेंस में क्वेश्चन आता है कोई भी, आप जरूर इस केस को मेंशन करिएगा कि किस प्रकार से लोग बाग जो है वो एक बेटर हेल्थ के पर्पस के लिए बेटर एयर क्वालिटी, देखो एयर क्वालिटी की बात हो रही है लगातार news में, राइट। दिल्ली के अंदर पोल्यूशन लेवल की बात होती है, एयर क्वालिटी की बात होती है, कितनी सारी चीजें अभी news में हमने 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 देखी, अभी दिवाली के समय पे भी देखी, राइट। तो मेंस में तो इसी प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे। तो जब आपके क्वेश्चन को आपको अगर दूसरों से बेटर बनाना है, अच्छा बनाना है, तो आपके पास एक अच्छे एग्जाम्पल्स होने चाहिए। जैसे कि ये एग्जाम्पल आप कर सकते हो कि कर्नाटक के अंदर पांच साल के बच्चे का एक केस सामने आया था, पीआईएल फाइल हुई थी पांच साल के बच्चे के मतलब फेवर में, यानी कि के बिहाफ में, आप ऐसे लिख सकते हो, राइट। और फिर कर्नाटका हाई कोर्ट ने ये फलाना जजमेंट दिया जो मैंने आपको बताया अभी, राइट। तो ऐसे आप अपने आंसर को बहुत अच्छा बना सकते हो, राइट, दूसरों से डिफरेंट, क्योंकि दूसरों से डिफरेंट ही आपको अपने आंसर को बनाना है तभी जाकर सिलेक्शन होगा। क्योंकि लोग बाग तो कंटेंट सभी एक जैसा पढ़ते हैं, बुक्स एक जैसी पढ़ते हैं, बट अलग क्या होता है, सिलेक्शन क्यों होता रहेगा, क्योंकि वो अपने आंसर में वेरियस ऐसे चीजें, ऐसे पॉइंट्स मेंशन कर देते हैं जो कि उनके आंसर को एक अलग ही लेवल का जो है वो बना देता है। और ये कब पॉसिबल होता है? जब आप कुछ ऐसे फैक्ट्स, फिगर्स अपने मेंस में मेंशन करें। अब देखो फैक्ट्स फिगर्स का मतलब सिर्फ वो वैल्यू वगैरह नहीं होता, मैंने हमेशा आपको बोला है कभी भी वैल्यू वगैरह को याद रखने की आवश्यकता नहीं होती इस एग्जाम में, और आप कोशिश भी मत करो, क्योंकि अगर वैल्यू वगैरह जो होते हैं उसमें अगर गलती हो जाती है तो फिर, और अगर सामने जो आपकी कॉपी चेक कर रहे हैं उन्होंने गूगल कर लिया तो आपके रिमेनिंग आंसर पे भी जस्टिस नहीं मिल पाएगा आपको, राइट। भले ही आपने कितना अच्छा आंसर लिखा, उनको लगेगा कि शायद यार ये तो जो है वो अपनी मन मर्जी से जो है वो कुछ भी तुक्के लगा रहा है सामने वाला जिसने आंसर लिखा है, राइट। तो ऐसी गलती मत करना, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ फिगर्स वगैरह पे ध्यान मत दो, बट हाँ कुछ कुछ फिगर्स होते हैं जो थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उसको उस पर ध्यान रखना थोड़ा जरूरी होता है। बाकी ये सब चीजें जो है ना वो जनरल तरीके से आप पढ़ने की कोशिश करो, और जनरल वे में ही पढ़कर आप अपने आंसर को अलग बना सकते हो, राइट। क्योंकि एग्जाम जो है वो आपसे जनरल चीजें डिमांड करता है, बट जनरल का मतलब ऐसा नहीं कि सभी जो लोग हैं मतलब जो एग्जाम वगैरह लिख रहे हैं तो वो पूरी जनरल तरीके से ही एग्जाम लिखे। तो आपको मतलब IAS ऑफिसर बनना है तो IAS ऑफिसर की थिंकिंग अप्रोच अलग होनी चाहिए।
जनरल तरीके से भी लिखने में आपकी एक्सपर्टीज उसमें दिखाई दे, राइट, कि आप जो है वो कितने एक टॉपिक पे एक्सपर्ट हो, आपको कितनी तरीके, कितने अच्छे से उस टॉपिक के वेरियस डायमेंशंस के बारे में पता है, डिटेल आपको बहुत सारी पता है चीजों के बारे में, अवेयरनेस है आपको अलग अलग क्षेत्र की अलग अलग केसेस के बारे में। तो ये वाली चीज मैं आपको बस बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सॉरी मैंने आपका थोड़ा इसमें टाइम जो है वो बर्बाद किया ये चीज बताने में, बट ये इंपॉर्टेंट था। गाइस अब अपन यहाँ पर बात करेंगे कि गवर्नर की पावर्स जो होती है कि वो समन कर सकते हैं, प्रोरोग कर सकते हैं और डिसॉल्व कर सकते हैं असेंबली को, तो इसके बारे में अभी अपन समझेंगे। But before starting this topic मैं आपको बताना चाहता हूं इन तीनों वर्ड्स के मतलब क्या होते हैं। समन का मतलब क्या होता है? असेंबली को समन किया गवर्नर ने, इसका मतलब क्या है कि गवर्नर ने असेंबली को स्टार्ट करने का डिसीजन दे दिया कि अब जो है वो असेंबली के सेशन वगैरह शुरू किए जाए, राइट, यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर के जो सेशन होते हैं तो उसको शुरू कर दिया जाए, तो उसको कहा, कहा जाता है समन, कि इन्होंने बुलवा लिया, शुरुआत इन्होंने कर दी गवर्नर ने। प्रोरोग का मतलब क्या होता है? तो अभी जो स्टेट लेजिस्लेचर जो है, यानी कि अभी जो असेंबली है वो खत्म नहीं हुई है, डिसॉल्व नहीं हुई है, बट उसको डिसकंटिन्यू कर दिया है कुछ पर्टिकुलर पीरियड के लिए, तो उसको प्रोरोग कहा जाता है। और डिसॉल्व का मतलब आप समझते हैं कि डिसॉल्व हो गई असेंबली, खत्म हो गई, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। तो इसी के बारे में अपन बात करेंगे। तो आपको किन किन चीजों के बारे में एग्जैक्टली पता होना चाहिए, स्पेशली आर्टिकल्स के बारे में, कि किस आर्टिकल में इसके बारे में मेंशन है कि गवर्नर जो है वो हाउस को समन कर सकते हैं, यानी कि शुरुआत कर सकते हैं, और ऐसी जगह पर वो बुलवा सकते हैं असेंबली को या कंडक्ट करवा सकते हैं असेंबली को जहां पर उनको सही लगता है, और समय के बारे में भी वो बता सकते हैं कि इस समय से असेंबली जो है वो शुरू होगी, राइट। तो इस चीज के बारे में आर्टिकल 174 में लिखा है। आर्टिकल 174 क्लॉज 2A के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है कि समय समय पर हाउस को प्रोरोग किया जा सकता है गवर्नर के द्वारा, यानी कि डिसकंटिन्यू करवाया जा सकता है। अभी असेंबली डिसॉल्व नहीं हुई है बट वो डिसकंटिन्यू हुई है। और 174 क्लॉज 2B के अंदर क्या चीज मेंशन है कि वो लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व भी कर सकते हैं, समाप्त भी कर सकते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली को। और आर्टिकल 163 के अंदर ये चीज मेंशन है कि जो भी कार्य करना होता है गवर्नर को, यानी कि जो भी वो काम करेंगे वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड और एडवाइस पर ही करेंगे, यानी कि जिस प्रकार से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहेंगे उसी के अकॉर्डिंग गवर्नर को काम करना पड़ेगा। बट हाँ, जब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, यानी कि जो अधिकार कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर गवर्नर को मिले हैं किस चीज के, डिस्क्रिशन के, कि वो बिना किसी की एडवाइस के, अप्रूवल के वो अपना काम कर सकते हैं, अगर ऐसी चीज जो मेंशन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है तो उस सब्जेक्ट पर, उस टॉपिक पर गवर्नर जो है वो बिना किसी की एड और एडवाइस के, बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड और एडवाइस के कार्य कर सकते हैं अपने डिस्क्रिशन पर, राइट राइट। बट वो उसी पॉइंट्स पे करेंगे, उसी सब्जेक्ट पे करेंगे जो सब्जेक्ट्स कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन्ड है, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है इस चीज पर, तो 2016 का एक जजमेंट था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, नबम रेबिया केस हम लोग को देखने को मिला था जब अरुणाचल प्रदेश में कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस चल रहे थे, तब उस समय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गवर्नर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड और एडवाइस पर ही, सिर्फ सिर्फ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड और एडवाइस पर ही हाउस को समन, प्रोरोग और डिसॉल्व कर सकते हैं। बट इन्होंने ये चीज भी मेंशन करी थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर गवर्नर को लगता है कि चीफ मिनिस्टर और उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं वो अगर सही तरीके से कार्य नहीं कर रहे, हाउस के अंदर उन्होंने अपना कॉन्फिडेंस लूज कर दिया है, तब फिर वो फ्लोर टेस्ट के लिए ऑर्डर दे सकते हैं, राइट। बट हाउस को शुरू करना, प्रोरोग करना, या यानी कि कुछ समय के लिए डिसकंटिन्यू कर देना या डिसॉल्व कर देना, इसका डिसीजन जो है वो जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो डिसीजन लेंगे उन्हीं के डिसीजन के आधार पर गवर्नर को काम करना होगा, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये चीज जो है वो यहां पर बताई गई ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। ये अभी टॉपिक news में इसलिए आया था क्योंकि केरल सरकार के द्वारा जो अभी किसान आंदोलन हम लोग को देखने को मिल रहा है तो उस पर ये दोबारा से चर्चा करना चाह रहे हैं, इसलिए केरला सरकार ने गवर्नर से कहा है कि गवर्नर अप्रूवल दें एक स्पेशल असेंबली सेशन पर, यानी कि समन करने पर अप्रूवल दें कि एक नया और स्पेशल असेंबली सेशन जो है वो शुरू किया जाए। तो इसको लेकर ये टॉपिक news में था गवर्नर का। बट देखिए अब मेरा आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन है कि ऑनरेबल प्रेसिडेंट की पावर और गवर्नर की पावर, इन दोनों की पावर्स आप लिखिएगा। देखिए लास्ट में मैं जो आपको होमवर्क देता हूं वो अभी दे रहा हूं, तो अभी कहीं पर नोट डाउन कर लो आप कि आपको गवर्नर की पावर और ऑनरेबल प्रेसिडेंट की पावर इनको लिखना है, इनके बीच में क्या डिफरेंस है वो आपको मेंशन करना है, लिखना है। और फिर इसके अलावा एक और चीज, दोनों के पास क्या डिस्क्रिशनरी पावर है, राइट, तो इसके बारे में आपको लिखना है। गवर्नर और ऑनरेबल प्रेसिडेंट की डिस्क्रिशनरी पावर भी मेंशन कीजिएगा। ये तीन चीज आप लिखिए, इनसे रिलेटेड हैंड रिटन नोट्स बनाइए, और अगर आप ऐसा कर लेंगे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है सर होमवर्क डन, ठीक है, क्योंकि यही आपका एक अभी का होमवर्क है, राइट। और बाकी आप चाहें तो वो पेपर पे लिख कर अपना जो टेलीग्राम का जो चैनल है, डिस्कशन ग्रुप है, उस पर आप भेज सकते हैं। और जिन स्टूडेंट्स को डिस्कशन ग्रुप के बारे में नहीं पता है, लेक्चर के आप ये देखिए चैनल के आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर देखिएगा, आपको लिंक्स वगैरह मिल जाएगी डिस्कशन ग्रुप की और टेलीग्राम के चैनल की, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर आप पोस्ट कर सकते हैं आपका, यानी कि फोटो खींच के आपकी इस आंसर को, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक गवर्नर के बारे में। अब गाइस एक स्कीम के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। विश्वास स्कीम है, विश्वास योजना है। स्कीम से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चन civil services में पूछे जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा इस टॉपिक को। बात हो रही है वंचित इकाई समूह और वर्गों की आर्थिक सहायता योजना के बारे में। नाम से ही आपको एक चीज क्लियर हो जानी चाहिए, आर्थिक सहायता की बात हो रही है, यानी कि इकोनॉमिक सपोर्ट प्रोवाइड कराने की बात की जा रही है। किनको इकोनॉमिक सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा? वंचित इकाई समूह और वर्गों को, यानी कि जो डिप्राइव्ड सेक्शन हमारी सोसाइटी की है, जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन हमारी सोसाइटी की है, उनको प्रोवाइड किया जाएगा। और economic weaker section of the society में सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आएंगे, इसमें ओबीसी और एससी हम लोग को देखने को मिलेंगे जिनको इस स्कीम का लाभ मिलने वाला है। तो इस स्कीम के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। बताया जा रहा है कि recently NBCFDC National Backward Classes Finance and Development Corporation और NS, NSFDC National Scheduled Caste Finance and Development Corporation, इन्होंने एमओए साइन किया है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के साथ इस स्कीम के इंप्लीमेंटेशन के लिए, राइट। और मिनिस्ट्री कौन है इस स्कीम के पीछे? तो ministry of social justice and empowerment. तो ये वाली चीज भी आप लोग को ध्यान में रखनी है, कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं। इस स्कीम के अंदर मेन चीज हमें देखने को मिल रही है इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम है ये। इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम का मतलब क्या होता है? तो जैसे ही ये वर्ड सामने आए आपके दिमाग में तुरंत क्लिक करना चाहिए कि इस स्कीम के तहत जो बेनिफिशियरी हैं, जिनको इस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा, उनको लोन्स प्रोवाइड किया जाएगा और लोन्स पे उनको बेनिफिट मिलेगा। कैसा बेनिफिट? इंटरेस्ट सब्सिडी का। जैसे जब अपन लोन लेते हैं तो लोन पर इंटरेस्ट चुकाना होता है ना, तो इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम के अंदर उस इंटरेस्ट पर सब्सिडी दे दी जाती है सरकार के द्वारा। जैसे कि नॉर्मल एग्जांपल के तौर पर मैंने एक लोन लिया, उस लोन पर मुझे दस परसेंट की जो है वो इंटरेस्ट देना है, दस परसेंट। अब अगर मुझे कोई स्कीम के थ्रू लाभ मिल रहा है इंटरेस्ट सबवेंशन का, तो उसमें क्या होगा कि सरकार जो भी डिसाइड करेगी कि इतना परसेंट वो सब्सिडी देगी, जैसे कि दस परसेंट जो, जो भी लोन होगा उस पर अगर सरकार ने बोला कि पांच परसेंट वो सब्सिडी देगी, तो मैं अभी दस परसेंट मुझे इंटरेस्ट चुकाना था, बट अब इस, इस स्कीम को मैंने अवेल किया है तो मुझे दस परसेंट की जगह पांच परसेंट चुकाना होगा, पांच परसेंट सरकार चुकाएगी, राइट। तो ये फायदा होता है इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम का। तो इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम है तो फाइनेंशियल एम्पावरमेंट की स्कीम हम लोग को ये देखने को मिल रही है कि जो इकोनॉमिकली मार्जिनलाइज जो सेक्शन हम लोग को हमारी कंट्री का देखने को मिलता है, OBC, SC, self help groups और इंडिविजुअल्स भी, तो उनको इस स्कीम का लाभ मिलेगा। ओबीसी, शेड्यूल कास्ट और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, इनको लोन चार लाख रुपए तक का प्रोवाइड किया जाएगा और ओबीसी और एससी को और इंडिविजुअल को दो लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाएगा। और इसमें पांच परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन बेनिफिट मिलेगा, यानी कि सब्सिडी जो भी, मतलब जो भी इंटरेस्ट होगा उस पर पांच परसेंट की सब्सिडी दी जाएगी और सब्सिडी जो होगी वो डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में दी, प्रोवाइड की जाएगी। तो ये वाली चीज बात की जा रही है, मतलब इसका मतलब क्या है कि दस परसेंट सामने वाला इंडिविजुअल बैंक को भरेगा, थोड़े समय के बाद सर, सरकार जो है वो उनके अकाउंट में वो पांच परसेंट जो है वो फॉरवर्ड कर देगी। तो इस प्रकार की स्कीम हमें देखने को मिल रही है, यानी कि बैंक पे तो दस परसेंट देना ही है, जैसे अगर दस परसेंट बैंक ने डिमांड करी तो बैंक को दस परसेंट देना है, बट सरकार जो है वो सब्सिडी, एज ये सेम बिल्कुल वैसे ही जैसे घर में आपके सिलेंडर आता होगा, तो आप जब सिलेंडर होता है ना एलपीजी सिलेंडर जो आपके घर में आता है, तो आप क्या करते हो, पैसा पूरा देते हो, कुछ समय के बाद आपके बैंक अकाउंट में उसकी सब्सिडी आ जाती है, सेम वैसे ही है, राइट। समझ में आ रही है बात? तो ये चीज डिटेलिंग आप लोग को इस स्कीम के बारे में पता होनी चाहिए, सिंपल, बस सिर्फ इतनी सी चीज, इससे बाहर का और कुछ नहीं आएगा।
गाइस बात करेंगे पासेक्स के बारे में। पासेक्स क्या है? तो देखिए पासेक्स जहां पर भी आप सुनो आपके दिमाग में आना चाहिए ये एक पासिंग एक्सरसाइज है। दो कंट्रीज की नेवीज के बीच में ये एक्सरसाइज हम लोग को देखने को मिलती है और ये मिलकर इंश्योर करते हैं कि अगर कभी भी वॉर होता है, कभी भी युद्ध का समय आता है या फिर कभी भी ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ प्रोवाइड कराना होता है, यानी कि कोई देश जो है वो खतरे में है और वहां पर जो लोग हैं, यानी कि जो सिटीजन्स हम लोग को देखने को मिलते हैं बेकसूर सिटीजन्स, तो उन तक जो है वो मतलब जो भी बेसिक नीड्स का सामान पहुंचाना, ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ वगैरह प्रोवाइड कराना, तो ऐसी जब एक्सरसाइज कंडक्ट होती है तो उस दौरान वॉर के समय और ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ के समय दोनों नेवीज आपस में कम्युनिकेट कर सकें, कोऑर्डिनेट कर सकें, तो उस दौरान जो दोनों नेवीज अपने आप को ट्रेन करती हैं ये और उस बीच जो ये एक्सरसाइज चलती है उसको पासिंग एक्सरसाइज कहा जाता है, राइट। पास एक्स इसको अपन कहते हैं। और इसमें कॉमन ड्रिल्स वगैरह होती है। ड्रिल्स वगैरह मतलब वो फेक ऑपरेशन वगैरह होते हैं कि अगर कोई जैसे एक स्थिति बना दी जाती है ड्रिल के अंदर, राइट, यानी कि जब आप आईपीएस वगैरह बनोगे या इवन IAS की जब आप पोस्ट पे जाओगे तब आप भी वेरियस जो है वो एक्सरसाइज कंडक्ट करोगे कि ड्रिल वगैरह कंडक्ट करोगे कि अगर बाई चांस कोई पैनिक वाली सिचुएशन हो गई तो उस समय आप कैसे रिस्पॉन्ड करना है आपको, राइट। या फिर कोई ऑपरेशन, फेक ऑपरेशन बना दिया जाता है, जैसे कि अगर टेररिस्ट अटैक हो गया या फिर कुछ भी ऐसी स्थिति आ गई तो उस स्थिति को कैसे डील करना है, तो उसको ड्रिल वगैरह कहा जाता है। तो ऐसी कॉमन ड्रिल होती है, फ्लैशिंग लाइट ड्रिल्स हम लोग को देखने को मिलती है, सेमाफोर ड्रिल्स होती है, फ्लैग होस्ट ड्रिल्स होती है, राइट। तो बस बेसिक आपको आइडिया पासिंग एक्सरसाइज पास एक्स के बारे में बस पता होना चाहिए, सिर्फ इतना। गाइस अभी रिसेंटली IFFCO की प्रयागराज यूनिट जो है वहां पर एमोनिया गैस रिलीज हुई है, लीक हुई है, राइट। तो इसको लेकर ये टॉपिक हम लोग को news में देखने को मिल रहा है। तो हम लोग मेनली अमोनिया के बारे में बात करेंगे। तो ट्राई हाइड्रॉइड नाइट्रोजन का ये हम लोग को देखने को मिलता है, अमोनिया NH3 इसका फॉर्मूला होता है। एमोनियम नाइट्रेट को बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। एमोनियम नाइट्रेट की अगर अपन बात करें तो एग्रीकल्चर में ये उपयोग में लाया जाता है। एमोनियम नाइट्रेट का भी फॉर्मूला NH4NO3 ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि देखो ऐसी चीजें कभी-कभी स्टेट civil services पूछ लेती है और UPSC भी शायद पूछ सकती है, तो इस पर भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, राइट। क्योंकि साइंस वाले ये सब टॉपिक्स होते हैं तो ऐसी टॉपिक आपसे पूछ लिए जाते हैं केमिस्ट्री वगैरह के। और हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइजर ये हम लोग को देखने को मिलता है एग्रीकल्चर में, जिसका उपयोग किया जाता है अमोनिया का।
राइट। और अमोनिया में क्या होता है, देख, देखिए कभी आप कि जो भी लोग एग्रीकल्चर फील्ड्स वगैरह में, फार्म्स वगैरह में जो अमोनिया को छिड़कते हैं, ये फर्टिलाइजर वगैरह को छिड़कते हैं, तो वो पूरा जो है वो सूट वगैरह पहनते हैं, यानी कि प्रोटेक्टिव सूट पहनते हैं, जिससे कि वो गैस जो है वो उन, उनको लगे नहीं। अब देखो नॉर्मली गैस वगैरह होती है तो अपन क्या कर सकते हैं कि सिर्फ गैस वगैरह हमारी बॉडी के अंदर ना जाए तो हम लोग मास्क पहन लेते हैं, बट आप देखिएगा जो भी स्प्रे वगैरह करते हैं फर्टिलाइजर को, वो पूरा बॉडी सूट पहनते हैं, राइट, जिससे कि उनकी बॉडी के किसी भी अंग में वो गैस जो है वो कॉन्टेक्ट में ना आए। वो क्यों होता है ऐसा? क्योंकि देखो स्किन, आईज, ओरल कैविटी जो होती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो होता है हमारा, तो वहां पर मौजूद जो मॉइस्चर जो होता है, मॉइस्चर सिर्फ उसी के कांटेक्ट में आने से, यानी कि ये गैस जैसी स्किन पे लगेगी और स्किन पे जो मॉइस्चर होगा इसके कांटेक्ट में आने से ये क्या करती है, एमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेती है और उसके बाद ये सेल मेम्ब्रेन जो होते हैं हमारे उसको खराब कर देती है, तो सेल डैमेज कर देती है ये, राइट। तो ये इतनी खतरनाक है, सिर्फ स्किन पे लगने से ये सेल डैमेज कर देगी। तो ये गैस जो है वो अगर हमारी नॉस्ट्रल्स वगैरह के थ्रू, नाक के थ्रू या मुंह के थ्रू अगर स्किन पे बॉडी के अंदर जाएगी तो, तो, तो नुकसान पहुंचाएगी पहुंचाएगी, बट बॉडी के किसी भी पार्ट पे अगर ये गैस टच होती है तो भी काफी ज्यादा नुकसानदायक है। इसलिए तो ये पूरा प्रॉपर प्रोटेक्टिव सूट वगैरह जो है वो पहन के छिड़का जाता है इस प्रकार की गैसेस वगैरह को, फर्टिलाइजर्स वगैरह को, राइट। और अमोनिया का मेन उपयोग जो होता है फर्टिलाइजर्स की मैन्युफैक्चरिंग पर्पस के लिए होता है, अस्सी परसेंट से ज्यादा उपयोग, राइट। और बाकी जो बचा कुछ बीस एक परसेंट बच जाता है वो फॉर्मल डिहाइड के प्रोडक्शन के लिए होता है। और ये फॉर्मल डिहाइड जो होता है वो किस पर्पस के लिए उपयोग में लिया जाता है, जैसे प्लाईवुड या जो ग्लू वगैरह जो होते हैं ना, ग्लू वगैरह चिपकाने के लिए जो होते हैं, तो उसके पर्पस में लिया जाता है, या बिल्डिंग मटेरियल के पर्पस में उपयोग में लिया जाता है ये फॉर्मल डिहाइड को। तो ये बेसिक सी चीज है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए और पता होना चाहिए कि ये I F F C O में जो प्रयागराज के अंदर जो हम लोग को देखने को मिलती है, Indian farmers fertiliser corporate cooperative limited, तो यहाँ पर ये अमोनिया गैस लीक हुई है, ठीक है। कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा तो आपको पता होना चाहिए कि ये यहाँ पर कौन सी गैस लीक हुई है, अमोनिया गैस लीक हुई है, ठीक है। देखिए गाइस, सैटरडे को मैंने आप लोग को पढ़ाया था, मतलब रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन से रिलेटेड एक टॉपिक आया था, उसके बारे में अपन ने डिस्कशन किया था और मैंने आपको उस समय बोला भी था कि वोडाफोन का एक केस था वो भी आपको पढ़ना है, उसके बारे में मैंने डिटेल में ऑलरेडी पढ़ा चुका था आपको चार अक्टूबर को मैंने आपसे कहा था। तो जिन भी स्टूडेंट ने अभी भी नहीं पढ़ा है वोडाफोन के केस के बारे में कि वोडाफोन और इंडिया के बीच में क्या केस था और रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के बारे में, जरूर आप पढ़ो। चार अक्टूबर 2020 के लेक्चर को में मैंने आपको ये टॉपिक कवर कराया है। आपको सिंपली यूट्यूब के सर्च कॉलम पे लिखना है चार अक्टूबर 2020 पार्ट वन, उसके आगे मेरा नाम लिख देना कमलाक्ष। जो भी आपकी सर्च लिस्ट में सबसे पहला वीडियो आएगा वो यही वाला होगा अपना चार अक्टूबर का। इस वीडियो के आठ मिनट उन्नीस सेकंड पे आप जाओगे तो आपको ये टॉपिक मिल जाएगा, राइट। और बाकी जिन भी स्टूडेंट्स के पास लेक्चर्स की पीडीएफ आती है, आप सिंपली यहां पर क्लिक कीजिएगा, आपके सामने वो टॉपिक ओपन हो जाएगा।
देखिए मैं यहाँ पर जो आपके टॉपिक्स कवर करा रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। देखिए सैटरडे को भी अपन ने एक टॉपिक इसी से रिलेटेड कवर किया था, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन से रिलेटेड। अगेन एक टॉपिक पुराना वाला यानी कि पहले का टॉपिक था वो फिर से सामने आ गया है, क्योंकि इंडिया जो है वो चैलेंज कर रही है सिंगापुर के जजमेंट को, जो कि वोडाफोन के फेवर में गया था, तो उसको इंडिया जो है वो चैलेंज कर रही है, तो इसलिए ये टॉपिक देखने को मिला है। बट आपको ये वोडाफोन केस के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के बारे में पता होना चाहिए। इवन जिन भी स्टूडेंट ने ये वाला टॉपिक नहीं देखा, ये तो आप देखोगे ही देखोगे वोडाफोन केस का। साथ ही साथ सैटरडे वाले लेक्चर में मैंने आई थिंक लास्ट में आपको ये टॉपिक पढ़ाया था, उसको भी जरूर जाकर देखना। वैसे तो आप अगर 2021 में बैठ रहे हो civil services एग्जाम में, तो आपको जनवरी 2020 से लेकर पूरे टॉपिक्स कवर करने हैं और जून 15 तक, क्योंकि 27 जून को UPSC आपका, तो जून 15 तक आपको पूरे टॉपिक्स देखना है। जिन स्टूडेंट ने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं और अगर आप, आपको लग रहा है कि लेक्चर्स देखने में आपका ज्यादा समय वेस्ट होगा, आप मैगजीन ले सकते हो। बट हाँ, ये मैंडेटरी है, 2021 में आप बैठ रहे हो तो पूरे टॉपिक्स आप देख कर जाओ, और उस टॉपिक को एटलीस्ट दो बार तो आपको पढ़ना है एटलीस्ट, और तीन बार पढ़ लिए तो बहुत ही बढ़िया बात है। दो बार तो आपको करना ही करना है, एक बार नॉर्मल पढ़ो, दूसरी बार रिवीजन करो। और रेगुलरली अगर आप फॉलो कर रहे हो तो रेगुलरली जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसका रात में सोने से पहले रिवीजन करना है, वीकली रिवीजन करना है, मंथली रिवीजन करना है। तो इससे सिलेक्शन जो होगा वो 100% गारंटी होगा, सिर्फ इतना करने से। और इस एग्जाम में कंसिस्टेंट रहो, कंसिस्टेंट जो रहता है, रेगुलरली जो पढ़ाई करते हैं उनका सिलेक्शन होता है। सिर्फ कंसिस्टेंट रहो, ये मत सोचो यार कि यार मैं पीछे चल रहा हूँ आगे चल रहा हूँ, कंसिस्टेंट रहो। अगर आपने सेट किया भाई आपको 8 घंटे पढ़ना है डेली, तो मतलब पढ़ना है। और अगर आप सिर्फ इतना कर लोगे डेली कि ईमानदारी से 8 घंटे पढ़ाई कर रहे हो, और पढ़ाई का मतलब ये नहीं कि मोबाइल चल रहा है ये वो, सब कुछ साइड में रखकर प्योर 8 घंटे गारंटीड सिलेक्शन है civil services के अंदर। जो ऑफिस वगैरह में जो लोग जॉब करते हैं तो उनके लिए तो 4 घंटे तो वो आराम से निकाल ही सकते हैं डेली, और वीकेंड में 2 दिन सैटरडे संडे 8 घंटे तो आप निकालो, बल्कि उससे ज्यादा ही निकालो, राइट, तो भी सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये वाली बात थी, तो ये वोडाफोन केस वाले को आप देख लेना। बाकी इस टॉपिक में सिंपल सी चीज यही है कि अब इंडिया चैलेंज कर रही है ये सिंगापुर के जजमेंट को, राइट, जिसमें 22,100 करोड़ रुपए की जो डिमांड की थी इंडिया ने, जिसको मना कर दिया था सिंगापुर के अंदर कि इंडिया जो है ये डिमांड कर रही है वो गलत है, राइट। तो वो चीज अपन ने देखी थी। बट बाकी आप इस टॉपिक को पढ़ोगे तो आपको पूरी चीज क्रिस्टल क्लियरिटी हो जाएगी। यहाँ पर एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के बारे में। ये ट्रीटी किनके बीच में हुई थी? तो इंडिया और नीदरलैंड्स के बीच में 1995 में ये ट्रीटी हुई थी। इस ट्रीटी में ये चीज मेंशन थी कि जो भी इन्वेस्टर हैं दोनों कंट्रीज के, यानी कि जैसे इंडिया से कोई इन्वेस्टर नीदरलैंड में इन्वेस्ट करते हैं या नीदरलैंड से कोई इन्वेस्टर इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं, तब क्या होगा, उस इन्वेस्टर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्शन जो है वो दी जाएगी। यानी कि उनका, उनके साथ अगर कोई चीटिंग होती है, घोटाला होता है या कोई भी इशू आता है, तो वो साथ में बैठकर जो है, यानी कि उनको प्रोटेक्शन दिया जाएगा और नेगोशिएट करके उन, उनकी जो भी प्रॉब्लम्स है उनको रिजॉल्व किया जाएगा, जो भी ग्रीवेंसेस वगैरह जो है उसको सॉल्व किया जाएगा। तो ये इस ट्रीटी के अंदर मेंशन था। तो इन्वेस्टर के प्रोटेक्शन के लिए ये ट्रीटी थी, बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी, राइट। तो इसका एक आपको आइडिया होना चाहिए क्योंकि इस केस में इस ट्रीटी की ही बात हुई है। वोडाफोन ग्रुप ने आ, कहा था कि इस ट्रीटी के क्लॉज नाइन को जो है का जो है वो उल्लंघन कर दिया था आ, इंडिया ने, तो और मतलब कि इक्वल ट्रीटमेंट जो है वो नहीं दिया, फेयर ट्रीटमेंट नहीं दिया वोडाफोन को, और उसके ऊपर इतने पैसे जो है वो चार्ज कर दिए टैक्स के तौर पर। तो ये सब चीजें थी, बट आप ये वाला टॉपिक देखो, आपको वोडाफोन केस के बारे में पूरी क्रिस्टल क्लैरिटी हो जाएगी, ठीक है। गाइस बात करेंगे Australian square kilometre array pathfinder की, ASKAP की। तो सबसे पहली चीज तो आपको ध्यान में रखना है कि ये एक टेलीस्कोप है और इस टेलीस्कोप ने अभी रिसेंटली एक रिकॉर्ड बनाया है। मात्र 300 घंटे के अंदर इसने 30 लाख से ज्यादा, 3 मिलियन से ज्यादा गैलेक्सीज जो है उसका मैप तैयार किया है। काफी कम समय में गैलेक्सीज का मैप इसने तैयार किया है, इसके लिए ये अभी टॉपिक news में था। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है इसके बारे में। और ऑल स्काई सर्वे ये पहला हम लोग को ऐसा देखने को मिला है जिसने 300 घंटे के अंदर अंदर 3 मिलियन यानी कि 30 लाख से ज्यादा गैलेक्सीज की मैपिंग करी है, राइट। और ये टेलीस्कोप किसका है? तो इस टेलीस्कोप को डेवलप और ऑपरेट किया गया है ऑस्ट्रेलिया के साइंस एजेंसी CSIRO के द्वारा। तो ये वाली चीज बस आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में। और ये एक पायलट सर्वे प्रोजेक्ट है ऑस्ट्रेलिया का, 2021 में एक बड़े स्केल पर जो है भी शुरू करने वाला है मैपिंग का प्रोजेक्ट, और उसमें पूरे स्काई के जो है वो मैप ये तैयार करेगा कि कहां कहां पर गैलेक्सीज हैं, कहां कहां पर स्टार्स हैं, पूरा ये मैप तैयार करने वाला है। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलने वाली है। ये गैलेक्सीज और हाइड्रोजन गैस को ऑब्जर्व करके इंफॉर्मेशन जो है वो गेन करेगा और अपने मैप में तैयार करके बताएगा, यानी कि प्रेजेंट करके बताएगा। इस प्रकार का इसका मैप होने वाला है। जैसे गूगल मैप होता है, कहा जा रहा है कुछ इसी प्रकार का ये मैप हम लोग को देखने को मिलेगा। और इस मैप में जैसे कि पैनोरामिक पिक्चर्स हम लोग को देखने को मिलेगी। आपके फोन में एक फीचर होता है, जैसे काफी सारे स्मार्टफोन्स उसमें ये फीचर होता है कैमरा वाला, पैनोरामा कैमरा वाला, ये पैनो कैमरा करके भी लिखा रहता है। उसको अगर आप क्लिक करते हैं तो आप क्या करते हैं कि जैसे ही उस, उसमें फोटो आप खींचते हैं तो क्या होता है, वो फोटो एक वीडियो टाइप का बनाना शुरू कर देती है। और उसमें एक ऑप्शन आता है कि आपको जो है वो मूव करना है अपने कैमरे को इस तरफ, यानी कि लेफ्ट के साइड या, या मतलब जिस तरीके से भी, यानी कि राइट के साइड आप मूव करना चाहते हैं, लेफ्ट के साइड आप मूव करना चाहते हैं, तो आप क्या करते हो उसको क्लिक करके आप पूरे जो है वो कैमरे को मूव करते हो। तो जब आप कैमरे को मूव करते हो, जितनी भी चीजें आपका कैमरा कैप्चर करता है, जितने भी एरिया आपका कैमरा कैप्चर करता है, वो एक सिंगल फोटो में आपको दिखा देता है। जैसे कि कुछ इस प्रकार का होता है कि पूरी चीज यानी कि एक सिंगल फोटो में जो है वो दिखाई जाती है। तो इस तरीके का फीचर इस टेलीस्कोप के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहा है और काफी ग्रेट डिटेल में ये पूरी पिक्चर जो है वो लेता है। और ये टेलीस्कोप के अंदर काफी सारी टेक्नोलॉजी है, रेडियो कैमरा इसके अंदर है, 36 डिश एंटीनाज हैं और हर एक एंटीना 12 मीटर के डायमीटर का हम लोग को देखने को मिल रहा है। हालांकि this thing is not important, but फिर भी एक जनरल आपको आइडिया होना चाहिए। तो पूरे यूनिवर्स की मैपिंग के लिए ये रैपिड ASKAP कंटीनियम सर्वे RACS हम लोग को देखने को मिला है और 2021 से ये लार्ज स्केल पर पूरी जो हमारा यूनिवर्स है, पूरा जो स्काई है उसको मैप करेगा। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो ये बस बेसिक सा फैक्ट है जिसके बारे में आप लोग को आइडिया होना चाहिए, स्पेशली प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। गाइस इंडियन आर्मी के अंदर अब एक और पोस्ट हम लोग को देखने को मिलेगी, इसका आपको एक आइडिया होना चाहिए। ये पोस्ट है डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी की, राइट। तो अब देखो, पहली बात तो civil services point of view से आप लोग को ये ध्यान में रखना है कि ये पोस्ट क्यों लाई गई। तो ये पोस्ट का नाम क्या है, deputy chief of strategy, right. तो आपको नाम से ही तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि ये जो पोस्ट होगी इसमें जो ऑफिशियल जो होंगे उनका काम क्या होगा कि आर्मी के जो भी मिशन है, ऑपरेशन है, चाहे वो इंटेलिजेंस से रिलेटेड हो, वॉरफेयर से रिलेटेड हो, तो उस, उसकी एनालिसिस करने के बाद उस ऑपरेशन को कैसे एग्जीक्यूट करना है इसके बारे में ये बताएंगे deputy chief of strategy, right. तो ये एक नया पद आया और ये क्यों आया है, चाइना और इंडिया के बीच में जो इश्यूज हम लोग को देखने को मिले थे, राइट, तो उसके बाद जरूरत पड़ी कि इस प्रकार की पोस्ट जो है वो लाई जाए, राइट, जो कि प्रॉपर तरीके से सिचुएशन को एनालाइज करेंगे, कैसे जो है वो सिचुएशन को एग्जीक्यूट करना है, कैसे ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करना है। कोई भी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन आई है तो उस इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन को किस प्रकार से उपयोग में लेना है, राइट। तो उसका पूरा एनालाइज करने के लिए इस डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी की पोस्ट जो है वो अब तैयार की गई है, बनाई गई है। तो इसका एक आपको जनरल आइडिया होना चाहिए, राइट। इनके बारे में थोड़ा सा बेसिक नॉलेज भी आप रखो, जैसे कि मेजर रिस्ट्रक्चर हुआ है आर्मी हेडक्वार्टर्स में, इसका अप्रूवल फाइनली सरकार के द्वारा दे दिया गया है। सरकार ने क्रिएट करी है अब एक पोजीशन तीसरे डेप्यूटी चीफ ऑफ आर्मी की, और ये deputy chief of strategy post हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट, यानी कि डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी है ये। और इनका काम क्या होगा, तो वाइस चीफ जो आर्मी के होते हैं उनको ये एडवाइस देने का काम करेंगे। किससे रिलेटेड एडवाइस देने का काम करेंगे, कोई भी ऑपरेशनल इशू है, चाहे वो इंटेलिजेंस से रिलेटेड या ऑपरेशन से रिलेटेड, तो उसका, उसकी एडवाइस देंगे ये। और ऑपरेशन, इंटेलिजेंस और पर्सपेक्टिव और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर जो है तो इसको ये हेड करने वाले हैं। और directorate general of military operation और directorate general of military intelligence, ये दो पोस्ट हम लोग को देखने को मिलती है जिनको हेड करते हैं लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर। तो अभी जो ये पोस्ट आई है सामने डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी की, ये जो ऑफिशियल होंगे डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी, ये हेड करेंगे इन दोनों जो पोस्ट है उसके लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर को, राइट। तो ये लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर जो है directorate general of military operation और directorate general of military intelligence, ये इनके अंडर आएंगे डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी के, राइट। तो ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है। और दो नए ऑफिसेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन के, और जिनको हेड करेंगे डायरेक्टर जनरल, जो भी अगेन लेफ्टिनेंट जनरल की रैंक के हम लोग को देखने को मिलेंगे, ये भी इस नए डेप्यूटी चीफ के अंडर आएंगे, राइट। क्योंकि अल्टीमेटली इनका काम क्या होगा, एडवाइस करने का। और ये जो हम लोग को देखने को मिलता है मिलिट्री ऑपरेशन के डायरेक्टरेट और मिलिट्री इंटेलिजेंस के डायरेक्टरेट, या फिर एक नया ऑफिस हम लोग को देखने को मिल रहा है प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन का, जिसको अगेन डायरेक्टरेट जनरल हेड करेंगे। तो ये बेसिकली जो पोस्ट है ये ऑन फील्ड वाली पोस्ट हम लोग को देखने को मिलती है, ऑपरेशन करने वाली पोस्ट देखने को मिलती है। अब इनको किस प्रकार से ऑपरेशन करना है तो उसके बारे में एडवाइस देने का काम किसका होगा, इन्हीं का होगा, इसलिए ये पूरी पोस्ट इनके अंडर आ रही है, राइट। ये लीड करेंगे पूरी पोस्ट को, बताएंगे कि किस प्रकार से आपको ऑपरेशन वगैरह करना है। तो उस कंसेप्ट को भी आपको समझते हुए चलना है, यानी कि आपको इसमें रटने की आवश्यकता नहीं है, आपको अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना है कि क्यों ये ऊपर रैंक पर हम लोग को देखने को मिल रहा है, क्यों इनके नीचे ये दोनों ऑफिसेज हैं या तीनों ऑफिसेज हैं, राइट। तो उसकी वजह सिंपल सॉर्टेड है, क्योंकि ये एडवाइस देने का काम करेंगे, एडवाइस देंगे तभी तो ये पूरे ऑपरेशन को लीड करेंगे। इन इन्हीं के जो एनालिसिस है उसी के थ्रू पूरा ऑपरेशन कंडक्ट होगा। अंडरस्टैंडिंग द पॉइंट? तो ये वाली चीज है, राइट। इसके अलावा जो चेंजेस जो है वो तुरंत स्टार्ट होना शुरू हो जाएंगे। और कहा यह जा रहा है कि जो अभी एट प्रेजेंट हम लोग को directorate general of military operation जो है लेफ्टिनेंट जनरल परमजीत सिंह जी, तो बताया जा रहा है कि ये पहले डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज है। इसके अलावा एक जनरल बेसिक नॉलेज भी आपको होनी चाहिए कि किस प्रकार के पोस्ट हम लोग को देखने को मिलती है। और अभी हम लोग क्या देख रहे हैं कि जो लेफ्टिनेंट जनरल के जो रैंक के ऑफिसर जो हैं, देखो आप लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर, यहां पर भी आप देखोगे लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर, तो ये आर्मी के अंदर किस पोजीशन पर आते हैं, तो देखो टॉप मोस्ट जो पोस्ट होती है आर्मी की उसकी तीसरे नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल की रैंक वाले ऑफिसर हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो ये जो और इन्हीं के ऊपर होंगे ये, यानी कि लेफ्टिनेंट जनरल की रैंक के ऑफिसर के ऊपर, यानी कि इनको हेड करेंगे। ये नई वाली जो पोस्ट हम लोग को देखने को मिल रही है डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी की पोस्ट, तो आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हो कि कितनी टॉप मोस्ट पोस्ट ये हम लोग को आर्मी के अंदर देखने को मिल रही है, राइट। तो ये वाली इंफॉर्मेशन भी आपको होनी चाहिए साथ ही साथ अगर आप तैयारी कर रहे हो तो। तो आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके ये पूरा देख लो आप। यहाँ पे ये टॉप मोस्ट ऑफिशियल होते हैं, फील्ड मार्शल, उसके बाद जनरल, फिर लेफ्टिनेंट जनरल, फिर इस प्रकार से ये पोस्ट हम लोग को आर्मी के अंदर देखने को मिलती है, राइट। तो इसका एक आपको आइडिया होना चाहिए, अंदाजा होना चाहिए, बस सिंपल सी चीज है, क्योंकि आप जो तैयारी कर रहे हो उस तैयारी के अंदर डिमांड होती है कि आपको अच्छी अवेयरनेस होनी चाहिए और आपकी एनालिसिस कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए कि आपको एग्जैक्टली पता लगेगी कि ये पोजीशन जो है वो कितनी टॉप मोस्ट की पोजीशन है, और टॉप मोस्ट पोजीशन होगी तो अल्टीमेटली आप जानोगे कि उस उस पोजीशन की मतलब कि क्या नेसेसरी, क्या नीड पड़ रही है, क्योंकि टॉप मोस्ट लेवल के ऑफिसर के अंदर एक नई डेप्यूटी चीफ ऑफ स्ट्रेटेजी हम लोग को देखने को मिल रही है, एक डेप्यूटी चीफ की एक नई पोस्ट हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। वो इसीलिए लाई जा रही है टॉप मोस्ट के लिए क्योंकि अभी हम लोग को इश्यूज जो इंडिया और चाइना के बीच में देखने को मिल रहा है, अगेन इशू ना हो या फिर अगर होते हैं तो उसको किस प्रकार से जल्दी से जल्दी जो है वो मतलब खत्म किया जाएगा, रिजॉल्व किया जाएगा, तो उसके लिए ये पूरा प्लानिंग और एनालिसिस का काम करेंगे, right, deputy chief of strategy. तो ये सिंपल सी चीज है, बेसिक सी, जिसके बारे में आपको एक अच्छा आइडिया होना चाहिए। मलायन जाइंट स्क्विरल, तो देखिए आप गाइस ये गिलहरी को देख सकते हैं, इस प्रकार की ये दिखाई देती है।
जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि 2050 तक 90% इनकी प्रजाति गिर जाएंगी, यानी कि 90% तक ये गिलहरियां कम हो जाएंगी इंडिया के अंदर। तो ये चीज जो है वो अभी बताई जा रही है, एक रीसेंट स्टडी कंडक्ट हुई है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के थ्रू। और ये मलायन जाइंट स्क्विरल जिसका साइंटिफिक नेम रटूफा बाइकलर हम लोग को देखने को मिलता है, तो इनकी प्रजाति इंडिया के अंदर 90% तक गिर जाएंगी, तो ऐसा बताया जा रहा है। और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग इनका जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है वो इनके हैबिटेट पर हो रहा है, यानी कि जिस जगह पर ये रहती हैं वो जगह कम होती जा रही है। और बताया जा रहा है कि 2050 तक मात्र ये सदर्न सिक्किम, सिक्किम के सदर्न एरिया और वेस्ट बंगाल के नॉर्थ साइड पर ही सीमित रहने वाली है। और अभी एट प्रेजेंट की अगर अपन बात करें तो 43.38% एरिया इनका हम लोग को इंडिया के अंदर देखने को मिल रहा है, जो जिस जगह पर ये रह सकती हैं, यानी कि जिस जो एरिया जिस जगह पर ये, यानी कि जिस जगह पर ये प्रजाति जो है वो रह सकती है। तो ऐसे फेवरेबल एरियाज होते हैं ना, जैसे कि ह्यूमन बींग्स की बात करें तो हम लोग जो है वो बिल्कुल अगर ठंड का इलाका चला जाए, जैसे कि अगर हम लोग चले जाए आर्टिक रीजन की तरफ, तो आर्टिक रीजन की तरफ ह्यूमन सर्वाइव नहीं कर पाते क्योंकि टेम्परेचर लेवल उन, उनके लायक नहीं होता, जो वातावरण एनवायरनमेंट जो है वो उनके लायक नहीं होता ह्यूमंस के लायक कि वो सर्वाइव कर जाए। तो वैसे ही स्पीसीज का भी अलग अलग एरिया होता है, हैबिटेट एरिया जहां पर वो सर्वाइव कर सकते हैं। तो ऐसे ही स्क्विरल का बताया जा रहा है कि हमारी कंट्री के अंदर मात्र 43.38% ऐसा एरिया है जो कि उनके सर्वाइवल के लिए फेवरेबल है, राइट। इसके अलावा 2050 तक बताया जा रहा है कि ये एरिया जो इनके सर्वाइवल के लिए जो फेवरेबल रहता है वो मात्र 2.94% ही बच जाएगा, राइट। और मलायन जाइंट स्क्विरल जो है वो दुनिया भर की जो सबसे बड़ी स्क्विरल स्पीसीज होती है, गिलहरियों की सबसे बड़ी जो स्पीसीज होती है उनमें से ये एक है, राइट। इनकी जो अपर बॉडी जो होती है वो डार्क कलर की होती है, गहरे गहरे रंग की हम लोग को देखने को मिलती है जैसा आप देख सकते हैं, और नीचे वाली थोड़ा फीके रंग की होती है, पेल कलर की हम लोग को नजर आती है, राइट। इसकी पूंछ भी जो होती है वो काफी लंबी होती है और झाड़ीदार टाइप की इसकी पूंछ पूंछ हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। बुशी टेल इसकी बोली जाती है। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अकॉर्डिंग ये नियर थ्रेटेंड स्पीसीज की कैटेगरी के अंदर आती है और Indian wild life protection act के अंदर भी इसको हमने संरक्षण दिया हुआ है। इंडिया के अंदर वेस्ट बंगाल, सिक्किम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड में ये अभी पाई जाती है। और दूसरे कंट्रीज की अगर अपन बात करें तो चाइना के सदर्न रीजन पर आपको ये देखने को मिल जाएगी, थाईलैंड में, Laos, Vietnam, Burma, Malayan peninsula, Sumatra, Java, तो यहां पर ये आपको देखने को मिल जाएगी, राइट। और ज्यादातर ये एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाई जाती हैं। अगर ऊंचाई की बात करें तो सी लेवल से 50 मीटर से 1500 मीटर की ऊंचाई पर ये आपको देखने को मिल जाएंगी। और इंडिया के अंदर तीन बड़ी जाइंट स्क्विरल की स्पीसीज है, उनमें से ये एक है। दूसरी जो जाइंट स्क्विरल की स्पीसीज है वो है इंडियन जाइंट स्क्विरल और ग्रिजल्ड जाइंट स्क्विरल, राइट, जो कि इंडिया में पाई जाती हैं। इसके अलावा जैसे कि नॉक्टर्नल फ्लाइंग स्क्विरल जो होती है, नॉक्टर्नल यानी कि निशाचर, जो रात में जो जो है वो एक्टिव रहते हैं स्पीसीज, तो ये उसके विपरीत होती है। ये वाली जो स्पीसीज है डे टाइम पर एक्टिव रहती है, इसको अपन डायर्नल कहते हैं, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़े टर्म पता होना चाहिए, कभी कभी आ जाते हैं वनडे एग्जाम में, बट आपको तो, आप तो civil services की तैयारी कर रहे हो तो ऐसे टर्म्स नहीं पूछे जाएंगे, बट फिर भी मेंस आंसर राइटिंग के लिए एटलीस्ट ये सब टर्म्स पता होने चाहिए।
और साथ ही साथ ये, अ, ट्रीज वगैरह में रहती है और, अ, हर्बीवोरस है, यानी कि ये शाकाहारी है, वेजिटेरियन स्पीसीज हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये चीज है, इसके बारे में आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए इस स्पीसीज के बारे में, क्योंकि स्पीसीज से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। सेकंड कैंसर जीनोम एटलस की यहां पर बात करेंगे, उसका उद्घाटन हुआ है। तो देखिए सबसे पहले तो जीनोम की बात करते हैं। जीनोम क्या होता है मैंने आपको कई बार पढ़ाया हुआ है। A complete set of DNA is called genome. DNA का जो कंप्लीट सेट होता है उसको जीनोम बोलते हैं। और आप सभी जानते हैं कि डीएनए का जो कंप्लीट सेट होता है उसको स्टडी करके साइंटिस्ट, रिसर्चर्स, एक्सपर्ट्स ये पता लगा सकते हैं कि एक इंसान की बॉडी में क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या चीजें इन द सेंस उसको कौन सी डिजीज तो है कि नहीं है, आ, उसकी बॉडी का कलर कैसा है, उसकी हाइट कैसी है, राइट, उसकी आंखों का कलर कैसा है, उसके बाल का कलर कैसा है, उसकी एज कितनी है, हर एक चीज के बारे में पता लगाया जा सकता है इस जीनोम को स्टडी करके, राइट। इंसान के सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक, इवन उसका बिहेवियर कैसा है उसके बारे में भी पूरी चीज पता लग जाती है इस जीनोम को स्टडी करके, कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए को स्टडी करके, राइट। तो ये किसका जीनोम की बात हो रही है, कैंसर जीनोम की बात हो रही है। तो जो भी कैंसर के पेशेंट्स हैं उनके जीनोम लिए गए होंगे, कलेक्ट किए गए होंगे और उसका एक एटलस तैयार किया होगा, यानी कि एक पूरी उनकी लिस्ट तैयार की होगी कि किस किस पेशेंट के अंदर जो है वो जीनोम, कैंसर के पेशेंट्स के अंदर जीनोम किस किस टाइप के हैं। फिर उसको स्टडी किया गया। स्टडी करने के बाद ये पता लगा कि कैंसर जो है वो उनकी बॉडी में किस प्रकार से काम कर रहा है, किस प्रकार से, जो है वो, मतलब म्यूटेशन उसका किस प्रकार से हो रहा है, किस प्रकार से उसके अंदर चेंजेस आ रहे हैं उसके ट्यूमर में कैंसर के, राइट। तो ट्यूमर होता है, पूरा खेल उसी का ही होता है। तो वही चीज हुई कि लोगों के जो कैंसर पेशेंट्स हैं उनके सैंपल्स को कलेक्ट किया गया। सैंपल्स को कलेक्ट करने के बाद, यानी कि ब्लड सैंपल वगैरह को कलेक्ट करने के बाद ये पता लगाया गया कि उनकी बॉडी में कैंसर जो है वो किस प्रकार से रिस्पॉन्ड कर रहा है, जिससे कि अल्टीमेटली कैंसर को ट्रीट करने की इंफॉर्मेशन या फिर वेरियस चीजें, कैंसर की प्रॉपर्टीज अलग-अलग बॉडी के अंदर किस प्रकार से रिस्पॉन्ड करता है, रिएक्ट करता है, उसकी अगर चीजें पता लग जाए तो ये काफी आसान हो जाएगा कि कैंसर को किस प्रकार से ट्रीट करना है या फिर अर्ली स्टेज में कैंसर को कैसे डायग्नोस करना है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है गाइस, आप सभी लोग इससे वाकिफ हैं कि एक इंसान को कैंसर होता है बट उसको तब पता लगता है जब उसके पास कुछ ही चंद महीने होते हैं जीने के लिए, लास्ट स्टेज में उसको पता लग पाता है। तो अर्ली स्टेज में कैंसर डिटेक्ट हो जाए उसके लिए ये अगर डेटा को स्टडी किया जाएगा तब साइंटिस्ट रिसर्चर्स बेटर तरीके से कैंसर को डिटेक्ट करना और उसको ट्रीट करना जो है वो सही तरीके से जो है वो पता लगा पाएंगे कि कैसे इसको ट्रीट करना है। तो यही चीज है, उसी के लिए ये कैंसर जीनोम एटलस जो है वो तैयार किया जाता है। और इसकी दूसरी कॉन्फ्रेंस अभी रिसेंटली हम लोग को देखने को मिली है, ministry of science and technology के द्वारा इसका उद्घाटन हुआ है, सेकंड कैंसर जीनोम एटलस 2020 कॉन्फ्रेंस का। और ये इस प्रकार का जो प्रोजेक्ट है ये शुरू किया गया था 2005 में, किसके द्वारा? यूनाइटेड स्टेट्स की नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट और national human genome research institute के द्वारा।
और एक कैटलॉग जो है वो तैयार किया जा रहा है कि जेनेटिक म्यूटेशन जो होते हैं, यानी कि वही चीज मैंने आपको बताई किस प्रकार से जीन्स पे चेंजेस आते हैं, जिस भी इंसान की बॉडी में कैंसर डेवलप होता है तो किस प्रकार से वो कैंसर रिस्पॉन्ड कर रहा है उसकी बॉडी के अंदर, किस प्रकार से रिएक्ट कर रहा है, तो उसकी पूरी एक इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट करना। और ट्यूमर के सैंपल्स और ब्लड के सैंपल्स पेशेंट से कलेक्ट किए जाते हैं इस प्रोसेस के दौरान। और उसके बाद क्या होता है, उनकी जीन की सीक्वेंसिंग होती है और बायो इंफॉर्मेटिक्स होती है, राइट। यानी कि पूरी चीज उनके जीनोम की जो है वो सामने रखी जाती है और उसका हर एक डेटा जो है वो निकाला जाता है कि क्या चेंजेस आए हैं, किस प्रकार के चेंजेस आए, पूरी चीज ऐसे स्टडी की जाती है। और अभी तक बताया जा रहा है कि 2.5 पेटाबाइट्स डेटा जो है वो जनरेट किया गया है 11,000 से ज्यादा पेशेंट से। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और डेटा किस पर्पस के लिए उपयोग में लिया जाता है, तो नई नई अप्रोचेस की किस प्रकार से डायग्नोस किया जाएगा कैंसर का, यानी कि कैसे पता लगाया जा सके कि सामने वाले व्यक्ति को कैंसर है कि नहीं है, राइट, ट्रीट किया जा सके, प्रिवेंट किया जा सके कि सामने वाले व्यक्ति को कैंसर ना हो। तो ऐसी जो चीजें हैं वो डेवलप करने के लिए इस डेटा का इस्तेमाल किया जा रहा है। और इंडियन कैंसर जीनो, जीनोम एटलस भी हम लोग को देखने को मिलता है इंडिया के अंदर, जिसकी शुरुआत इंडिया के द्वारा की गई थी, सीएसआईआर के द्वारा। इसमें काफी सारे गवर्नमेंट एजेंसीज इन्वॉल्व हैं, cancer hospitals, academic institutions, private sector partners, ये सब इन्वॉल्व हैं जो कि इंडिया के अंदर इस प्रकार का डेटा जो है वो कलेक्ट कर रहे हैं, जिससे कि हम लोग इंप्रूवमेंट ला सकें कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए या डायग्नोसिस के लिए, राइट। इसके अलावा क्लिनिकल आउटकम के इंप्रूवमेंट ही इसका एक मेन मकसद है, जो चीज मैंने आपको बताई। और एक रिपोर्ट है डब्ल्यू एच ओ की, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की वर्ल्ड कैंसर रिपोर्ट, इसके थ्रू बताया गया कि हर 10 इंडियन में से एक इंडियन को कैंसर होता है और हर 15 कैंसर पेशेंट में से एक पेशेंट जो है वो उनकी मौत हो जाती है। तो ये चीज, ये डेटा भी आप लोग को थोड़ा सा मेंस पर्सपेक्टिव से पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। हाउबारा बस्टर्ड्स, तो देखिए गाइस, ये पक्षी की यहां पर बात हो रही है, ये पक्षी का नाम है हाउबारा बस्टर्ड्स। ये टॉपिक अभी news में इसलिए क्योंकि पाकिस्तान ने Saudi crown prince Mohammed bin Salman और उनके दो फैमिली मेंबर्स को इजाजत दी है, परमिशन दी है कि वो इस पक्षी की हंटिंग कर सकते हैं, शिकार कर सकते हैं इस पक्षी का। एंड गाइस मैं आप लोग को बता दूं कि ये पक्षी according to International Fund for Houbara Conservation I H I F H C के अकॉर्डिंग ये पक्षी मात्र 33,000 ही हम लोग को आज की रेट में देखने को मिलते हैं। तो काफी कम ये पक्षी हैं, उसके बावजूद पाकिस्तान ने आ, इनकी हंटिंग जो है उसकी परमिशन दी है। इस चीज के लिए पाकिस्तान की आलोचनाएं हो रही है, दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। बट आप लोग को हाउबारा बस्टर्ड्स नाम की इस पक्षी के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए, जैसे कि एरिड क्लाइमेट्स में ये पक्षी जो है वो रहते हैं और दो प्रकार के पक्षी हैं ये वाले हाउबारा बस्टर्ड्स के, जिनको रिकॉग्नाइज किया है आईयूसीएन ने।
ये स्पीसीज की बात करें तो ये नॉर्थ अफ्रीका में रहने वाली ये स्पीसीज है। इसका साइंटिफिक नेम आप वीडियो को पॉज करके एक बार ये पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं, ये इसका साइंटिफिक नेम है। और दूसरी एशिया के अंदर जो ये पक्षी रहती हैं वो ये वाली, राइट, जिसको जनरली मैक्वीन के नाम से जाना जाता है, मैक्वीन बस्टर्ड के नाम से जाना जाता है। एशिया के अंदर जो ये इनकी पॉपुलेशन है एशियन हाउबारा बस्टर्ड की, वो नॉर्थ ईस्ट एशिया में, सेंट्रल एशिया में, मिडिल ईस्ट और अरेबियन पेनिनसुला में आपको देखने को मिल जाएंगी, सिनाई डेजर्ट तक। मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर लिखकर बताइए कि सिनाई डेजर्ट कहां पर है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपसे चूज द करेक्ट पेयर या मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन में पूछ लिए जा सकते हैं। तो सिनाई डेजर्ट की लोकेशन लिखकर बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पे। और जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताई दिया है कि IFHC के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि मात्र 33,000 ही ये एशियन हाउबारा बर्ड्स आज की रेट में हम लोग को देखने को मिलती है, बस्टर्ड्स। और ब्रीडिंग के बाद इनकी जो ब्रीडिंग होती है स्प्रिंग में, तो उसके बाद ये विंटर के समय पर पाकिस्तान, अरेबियन पेनिनसुला और साउथ वेस्ट एशिया पे जो है ये चली जाती हैं। और कुछ एशियन हाउबारा बस्टर्ड हम लोग को ईरान, पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान में देखने को मिलती है। और IUCN की रेड लिस्ट के अकॉर्डिंग ये वल्नरेबल की कैटेगरी में है, तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, ठीक है, क्योंकि स्पीसीज वाले क्वेश्चन जैसे मैंने आपको हमेशा बताया कि आपसे पूछे आते हैं प्रीलिम्स में, क्योंकि ये आपका प्रीलिम्स जो होता है civil services का और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का वो एक ही होता है। तो फॉरेस्ट सर्विसेज के कैंडिडेट्स की नॉलेज को जो है वो मतलब देखने के लिए, टेस्ट करने के लिए पेपर में आपको स्पीसीज वगैरह या फॉरेस्ट से रिलेटेड, एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए ये ऐसी ऐसे टॉपिक्स पढ़ना बहुत जरूरी होता है क्रैक करने के लिए प्रीलिम्स। गाइस, अब इस टॉपिक के अंदर अपन बात करेंगे रोबोटिक सर्जरीज के बारे में, बैरियाट्रिक सर्जरीज के बारे में कि ये क्या होता है, क्योंकि रोबोटिक सर्जरी के बारे में आप ऑलरेडी जानते होंगे, ये वाली चीज शायद कुछ लोगों को पता नहीं होगा बैरियाट्रिक सर्जरीज कौन सी होती हैं, तो इसको देखेंगे। और IRDAI के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन जानेंगे। अब ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि IRDAI ने अप्रूवल दे दिया है कि अब से रोबोटिक और बैरियाट्रिक सर्जरीज की पॉलिसीज भी देखने को मिलने वाली है, यानी कि इन्होंने स्टैंडर्डाइज कर दिया है हेल्थ पॉलिसीज रोबोटिक और बैरियाट्रिक सर्जरीज के लिए भी। तो अब से लोग बाग जो है वो रोबोटिक सर्जरीज के लिए भी पॉलिसी ले सकेंगे, तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। तो IRDAI इसका फुल फॉर्म क्या है? Insurance regulatory and development authority of India. तो इसके बारे में थोड़ी देर से जानते हैं, पहले कुछ बात करते हैं रोबोटिक सर्जरीज के बारे में। तो रोबोटिक सर्जरी के आने के बाद क्या हुआ गाइस कि प्रोसीजर्स जो होते हैं काफी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर्स, वो काफी आसान हो गए। डॉक्टर्स जो हैं वो काफी कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर्स को आसानी से बिना किसी मतलब इशू के और प्रॉपर नियंत्रण में रहकर, कंट्रोल में रहकर और सटीकता से ऑपरेशन कर सकते हैं, राइट, रोबोटिक सर्जरीज के थ्रू। बेनिफिट इस प्रकार के प्रोसीजर के इंडिया में बहुत ज्यादा हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि इंडिया के अंदर सर्जरीज की कॉस्ट काफी कम होती है। एक्चुअली में इंडिया के अंदर ओवरऑल जो ऑपरेशंस होता है, हेल्थ से रिलेटेड जो भी इश्यूज होते हैं, उसकी ओवरऑल कॉस्ट रेस्ट ऑफ द कंट्री की बात करें या फिर डेवलप्ड कंट्री की बात करें तो उसके कंपैरिजन में काफी कम है। इसलिए आपने कई बार देखा भी होगा कि फॉरेनर्स स्पेशली इंडिया को चूज करते हैं अगर उनको कोई ऑपरेशन वगैरह करवाना होता है तो, जिसमें काफी कॉस्ट लगती है, राइट, तो वो इंडिया को चूज करते हैं क्योंकि इंडिया के अंदर as compare to developed countries यहाँ पर कॉस्ट जो है वो काफी कम है, राइट। तो इसका बेनिफिट इंडिया के अंदर हम लोग को देखने को मिलता ही है। और रोबोटिक सर्जरीज की बात करें गाइस तो इसके अंदर क्या होता है कि एक छोटा सा होल जो है, की होल जो है वो छोटा सा छेद कर दिया जाता है इंसान की बॉडी में और फिर उसके बाद डॉक्टर ऑपरेशन कर सकते हैं, राइट, छोटे के छोटे से छेद से। और यहां पर पेशेंट की बॉडी जो है उसको चीरा फाड़ी ज्यादा बड़ी नहीं होती पेशेंट की बॉडी में, क्योंकि नॉर्मली जो ऑपरेशन होते हैं तो उसमें क्या है, क्या होता है कि पूरा चीर फाड़ कर दिया जाता है, बट यहां पर एक छोटे से छेद से ही पूरा ऑपरेशन कर दिया जाता है। इससे क्या होता है, पेशेंट को भी घबराहट नहीं होती, उसको भी डर नहीं लगता कि उसकी पूरी बॉडी जो है उसमें चीर फाड़ होगी, क्योंकि डर लगता है ना। और ऊपर से जब बॉडी में चीर फाड़े होती तो जो होता है प्रॉब्लम ये होती है कि आ, मतलब मरने के चांसेस फिर ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि एक भी छोटी सी गलती उसमें फिर मौत ही हो जाती है, तो ये वाली प्रॉब्लम है। बट वहां पर एक की होल के थ्रू जब ऑपरेशन होता है तो वो काफी सटीकता से हो जाता है। और काफी हम लोग इस प्रकार की भी चीजें देखते हैं कि इंसान की बॉडी के अंदर ऐसे ऐसे एरियाज जहां तक नॉर्मल सर्जरीज के थ्रू पहुंचा नहीं जा सकता था, जहां पर ऑपरेशन नहीं किए जा सकते थे, वहां पर एक छोटे से की होल के थ्रू ऑपरेशन किए अब जा सकते हैं, क्योंकि कैमरा लगा रहता है उसमें और उसके थ्रू पूरा जो भी यानी कि टारगेटेड एरिया होता है उस पर टारगेट करते हुए डॉक्टर जो है वो ऑपरेट कर जाते हैं, ऑपरेशन हो जाता है, राइट। तो ये वाली चीज है। और जब ये छोटा सा जब चीरा लगता है, एक छोटा सा की होल जब लगता है इंसान की बॉडी में, तो उसको काफी कम समय तक हॉस्पिटल में रहना पड़ता है, ज्यादा हॉस्पिटल के अंदर उसको लॉन्ग ड्यूरेशन तक भी नहीं रहना होता। इसका सीधे सीधे मतलब है कि उसका पैसा बचता है, क्योंकि जितने दिन तक हॉस्पिटल में स्टे होगा उतने दिन तक बिल्स पे तो पैसे एड ऑन होते ही रहेंगे, आप भी जानते हैं इसके बारे में, है ना। इसमें पेन वगैरह भी काफी कम होता है क्योंकि रिकवरी ज्यादा जल्दी हो जाती है इसके अंदर, राइट। और सर्जरी की कॉस्ट काफी कम होती है, तो इससे क्या होता है कि प्रीमियम भी जो होगा, यानी कि जो भी लोग रोबोटिक सर्जरीज के लिए इंश्योरेंस वगैरह करवाएंगे तो फिर उन, उस पर उनको प्रीमियम भी काफी कम देना होगा, क्योंकि अल्टीमेटली ओवरऑल जो कॉस्ट होगी वो भी काफी कम होगी। तो ऑपरेशन की कॉस्ट कम है तो ऑब्वियसली बात है प्रीमियम की कॉस्ट भी हम लोग को कम ही देखने को मिलेगी। तो ये कुछ इसके फायदे हम लोग को देखने को मिलते हैं। अब बात करें बैरियाट्रिक सर्जरी के बारे में, तो कुछ नहीं है, सिंपल सी चीज, जो मोटापे को खत्म करने की ये सर्जरी होती है। यानी कि काफी सारे लोग जो होते हैं वो ऑपरेशन के थ्रू जो है वो मतलब अपने मोटापे को, ओबेसिटी को जो है वो घटा लेते हैं। आपने देखा होगा कि काफी सारे लोग जो है इस प्रकार का ऑपरेशन करवाते हैं ओबेसिटी को कम करने के लिए, तो वो यही वाला ऑपरेशन होता है। इसी सर्जरी को अपन बैरियाट्रिक सर्जरी कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी चीज ये, बस आपको थोड़ी सी चीज ध्यान में रखनी है। आईआरडीएआई की बात करें, ये एक रेगुलेटरी अथॉरिटी हमारी कंट्री में है, insurance regulatory development authority of India. नाम से ही आपको समझ में आना चाहिए कि इंश्योरेंस सेक्टर के ऊपर ये निगरानी रखने का काम करती है, मॉनिटरिंग करती है कि जो भी लोग, यानी कि जैसे अपन है, अपन लोग ने अगर हेल्थ इंश्योरेंस लिया और अगर किसी कंपनी ने हमारे साथ घोटाला किया, प्रॉपर टाइम पर जब हम लोग ने क्लेम मांगा तो उसने क्लेम नहीं दिया, तो हम लोग आईआरडीएआई के पास अप्रोच कर सकते हैं, राइट। और आईआरडीएआई इंश्योरेंस कंपनीज के ऊपर निगरानी रखती है, कहीं वो मतलब रूल्स रेगुलेशन को जो है वो गलत तरीके से तो फॉलो नहीं कर रही, कोई घोटाला तो नहीं हो रहा है किसी कंपनी के अंदर, तो इन सब चीजों की ये निगरानी रखती है। और स्पेशली इनका काम ये होता है कि इंश्योरेंस कस्टमर्स जो हैं उनको प्रोटेक्ट करना आईआरडीएआई का, राइट। और इंश्योरेंस सेक्टर या इंश्योरेंस रिलेटेड एक्टिविटीज के ऊपर मॉनिटरिंग करना और इंश्योरेंस इंडस्ट्री के डेवलपमेंट के लिए भी ये काम करती है, क्योंकि रेगुलेटरी भी है, मॉनिटर, मॉनिटरिंग करती है कंपनीज के ऊपर, डेवलपमेंट का भी काम करती है, राइट, कि कंपनी जो है वो ग्रो करे, इंश्योरेंस सेक्टर जो है वो ग्रो करे। और अभी इसने ये रोबोटिक सर्जरीज और बैरियाट्रिक सर्जरीज के लिए भी एक पॉलिसी का अप्रूवल दे दिया है कि अब, अब इसकी भी यानी कि रोबोटिक सर्जरी के लिए भी लोग इंश्योरेंस करवा सकेंगे। तो ये चीजें सिंपल सी जिसके बारे में आपको जानकारी होनी। सो गाइस, बस आज के लिए सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं, अगर आपको अच्छे से क्लियर हो गए हैं, दिमाग में बैठ गए हैं, तो लाइक का बटन हिट किए बगैर मत जाइएगा। नए आए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और रेगुलरली फॉलो करते रहिए और बेल आइकन पे जरूर हिट करना, क्योंकि बेल आइकन पे हिट करोगे आप तो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन अपडेट्स आपको टाइम पर मिल जाएगी। पीडीएफ paid package को अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिंपली आपको हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस पर ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इस paid package में आपको क्या मिलेगा, तो ये पूरी चीज जो लिखी हुई है Daily lecture की PDF, hand out notes, weekly compilation की पीडीएफ, रिवीजन के लिए मंथली मैगजीन, ये सब मिलता है, राइट। और इसमें एक ऑफर भी है, अगर आप दो हज़ार इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर December 2021 की आप पेमेंट करते हैं, एक साथ फीस पे करते हैं, और या फिर 31 December 2020 से पहले आप जितने भी महीनों की फीस अगर आप एडवांस में पे कर रहे हैं तो आपको अलग से फिफ्टी रुपीज नहीं देना पड़ेगा। अगर आपको मंथली एमसीक्यू चाहिए तो आपको यहां पर मंथली एमसीक्यू प्रैक्टिस करने के लिए फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा इस ऑफर के अंदर, राइट। बट अगर आपको सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए एमसीक्यू चाहिए तो उसकी फीस जो है वो फिफ्टी रुपीज एडिशनल है, राइट। या फिर आप जैसे हंड्रेड रुपीज में फिफ्टी रुपीज देकर भी आप जो है ये चीज ले सकते हैं। या फिर अगर आपको ये paid package को ज्वाइन नहीं करना है, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए जो है वो क्वेश्चन चाहिए, तो फिफ्टी रुपीज सिर्फ इसकी फीस है, राइट। और कैसे आपको लेना है ये, तो देखिए आपको क्या करना है, सीधे फीस का स्क्रीनशॉट मेंशन करना है, लेना है, उसका रेफरेंस नंबर मेंशन करना है, आपका नाम, कॉन्टैक्ट नंबर और किस मंथ का आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए वो लिखना है, और इन सब चीजों को आपको भेजना है इस ईमेल एड्रेस पर Kamlaksh Jha at the rate Gmail dot com पर, ठीक है। तो ये चीज है। और, और भी अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए, कुछ चीज समझ में नहीं आ रही है paid package से रिलेटेड, आप सिंपली मुझे मैसेज कर दीजिएगा। आ, ये फेसबुक पर अगर आप हैं तो मेरे, मैं, मेरे नाम को आप सर्च कीजिएगा फेसबुक पे तो मैं, मैं मिल जाऊंगा आपको, वहां पर मैसेज कर सकते हैं। और अगर आप फेसबुक पर नहीं है तो ये मेरा नंबर है nine seven one three two eight two eight three eight, इस पर एसएमएस के थ्रू या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप उससे कुछ भी चीज अगर आपको पूछनी है Current Affairs से रिलेटेड या paid package से रिलेटेड, आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा Live Quiz भी चलता है, अगर आपको ये अटेंड करना है तो ये फैसिलिटी भी अवेलेबल है। जनवरी 2021 से Live Quiz को अटेंड करने के लिए आपको प्रीमियम मेंबरशिप लेनी होगी, जिसकी फीस मात्र फिफ्टी नाइन रुपीज पूरे महीने की है। यहाँ पर आपको Live Quiz कंडक्ट करवाया जाता है जिसमें मिनिमम दो सौ क्वेश्चंस आपके होंगे और इसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी, ठीक है।
और अधिक जानकारी चाहिए इन सब चीजों के बारे में तो एक वीडियो बनाया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप चेक कर सकते हैं। और paid package के अंदर मटेरियल आपको कैसा मिलता है, उसकी क्वालिटी क्या होती है, उसकी भी पूरी वीडियो बना के रखा हुआ है सैंपल, तो भी आप देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा लिंक वगैरह। तो चलो अब अपन मिलेंगे कल। और एक और चीज कि 30 तारीख को शायद, शायद गई, शायद नहीं तो 100% वैसे 30 तारीख को आपको lecture नहीं मिलेगा, क्योंकि 30 तारीख को मैं किसी इंपॉर्टेंट काम से जो है वो बाहर जा रहा हूँ, थोड़ा सा सिटी के बाहर, तो वो lecture जो है वो प्रोवाइड नहीं करा पाऊंगा। बट 31 तारीख को आपको lecture मिलेगा, 30 तारीख का भी और 31 तारीख का भी, तो कंपाइलेशन lecture मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलो अब मिलेंगे अभी तो कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.